Hello guys, good evening. कैसे हो आप सब? आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल i will पर, जिसमें कि हमने शुरू की थी History की vision IAS की टेस्ट सीरीज़ और आज हम आ जाते हैं अपने सेकंड लेक्चर पर। ठीक है, हमारा पहला History का लेक्चर कंप्लीट हो चुका है। मैंने जैसे बताया था कि पहले जो 200 क्वेश्चन होंगे वो एंशिएंट प्लस मेडिवल के मिक्स क्वेश्चन होंगे और उसके बाद जो हमारे सिक्स लेक्चर आएँगे वो आएँगे मॉडर्न History के क्वेश्चन से, क्योंकि जो मैक्सिमम पार्ट है, जैसा कि आपने अब मैंने previous year questions करवाए थे उसमें देखा था कि इंडियन नेशनल मूवमेंट से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आए हुए थे, फिर मतलब एंशिएंट मेडिवल से आए हुए थे और उसके बाद जो था हमारा वो मॉडर्न History से क्वेश्चन आए हुए थे। ठीक है, तो इसी तरीके से इसमें जो फोर लेक्चर्स होंगे वो एंशिएंट प्लस मेडाइवल के होंगे, उसके बाद हमारे फिर मॉडर्न के क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, और जितने भी हमारे टेस्ट हैं हम वो सारे कंप्लीट करवाने जा रहे हैं। अगर आपको इनकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलना। ठीक है, क्योंकि आप वीडियो देख लेते हो लेकिन शायद भूल जाते हो, ठीक है, इसलिए सब्सक्राइब नहीं करते हो। ठीक है, तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन प्रेस कर लो, ठीक है, ताकि जो भी हमारे चैनल पे वीडियोज आएँ उसका लिंक आपको मिलता रहे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। आज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, one second. Which of the following countries are signatories to the Treaty on Open Skies? Treaty on Open Skies पे का जो सिग्नेटोरीज हैं वो कौन कौन सी कंट्रीज हैं, इसने ये बोला है। ठीक है, कौन कौन सी कंट्रीज हैं जो ट्रीटी ऑन ओपन स्काईज की सिग्नेटोरीज हैं। अब जो ट्रीटी ऑन ओपन स्काईज है ये कब हुआ था, देखो सबसे पहले ट्रीटी ऑन ओपन स्काईज की बात करते हैं। ये हुआ था 1992 में। ठीक है, ट्रीटी ऑन ओपन स्काईज कब हुआ था, 1992 में ट्रीटी साइन हुई थी, लेकिन ये इफेक्टिव कब हुई थी, इफेक्टिव हुई थी 2002 में। ठीक है, इफेक्टिव हुई थी 2002 में। और ये ट्रीटी मतलब 1992 में क्या हुआ, क्यों बनी थी, क्योंकि आफ्टर कोल्ड वार, ठीक है, आफ्टर कोल्ड वॉर क्या हुआ, कोल्ड वॉर के बाद रशिया और नाटो दो मतलब रशिया और नाटो इन दो के इन दो के बीच में कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए जितने भी नाटो की कंट्रीज थी और रशिया थी, उन्होंने एक ट्रीटी साइन की 1992 में कि वो क्या करेंगी, अनआर्म्ड एरियल एरियल सर्विलियंस करेंगी। क्या करेंगी, अनआर्म्ड एरियल सर्विलियंस, ठीक है, याद रखना इसको, अनआर्म्ड एरियल एरियल सर्विलियंस करेंगी एक दूसरे की कंट्रीज में। और जो भी सर्विलियंस के ड्यूरिंग जो भी इंफॉर्मेशन गैदर होगी वो सारी जितने भी मेंबर्स हैं उनके साथ शेयर की जाएगी, ठीक है। ये चीज़ थी मेन, ताकि एक दूसरे मतलब जो रशिया और जो नाटो है, नाटो की कंट्रीज हैं एक दूसरे पे मतलब कोई गलत चीज़ ना कर रही हो, ठीक है, कोई वेपन्स ऐसा ना कर रही हो जिससे कि एक दूसरी कंट्री के जो रिसोर्सेज हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाए। तो इस तरीके से था कि दोनों ही जो रशिया है और जो नाटो की कंट्रीज़ हैं वो एक दूसरे के साथ उन्होंने ट्रीटी साइन कर ली 1992 में और फिर वो इफेक्टिव हुई 2002 में, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हुई कोल्ड वॉर के बाद, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, अभी 2020 की बात है, 2020 की, ठीक है, नवंबर 2020 में क्या हुआ, नवंबर 2020 में क्या हुआ, यूएसए ने इससे विड्रॉ कर लिया। यूएसए ने इस ट्रीटी से क्या कर लिया, विड्रॉ कर लिया, ठीक है। यूएसए ने इस ट्रीटी से विड्रॉ कर लिया। तो अभी दिसंबर 2021 में क्या हुआ, लास्ट महीने में क्या हुआ, जो रशिया है उसने भी इस ट्रीटी से विड्रॉ कर लिया, ठीक है, रशिया ने भी इस ट्रीटी से विड्रॉ कर लिया। तो अब क्या हुआ, ना तो इस ट्रीटी में रशिया है ना अमेरिका है, ठीक है। और आपने देख लिया कब साइन हुई थी, कब क्या हुआ था। तो देखो इस अब इसने बोला है कि इस ट्रीटी के सिग्नेटरीज कौन है, तो यूएसए तो नहीं है, ठीक है, रशिया भी नहीं है, इंडिया तो है ही नहीं, नाटो कंट्रीज में भी नहीं है और रशिया में भी नहीं है, ठीक है। तो बच कौन गए, कनाडा और जर्मनी। तो इसका आंसर क्या हो गया हमारा, सी, ठीक है, इसका आंसर हमारा क्या हो गया, सी। देखो अब इसमें एक और चीज़ थोड़ी देखने लायक है कि देखो नाटो के बारे में कुछ देखने लायक है, ठीक है, नाटो, ठीक है, नाटो, नाटो जो है उसमें मतलब कौन कौन सी कंट्री, उसमें टोटल टोटल कितने मेंबर हैं, थर्टी मेंबर्स हैं, ठीक है। कौन कौन सी कंट्रीज हैं इसमें, इसमें कंट्रीज हैं यूरोप और नॉर्थ अमेरिका की, ठीक है, याद रखना इसमें यूरोप और नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज हैं। पिछली बार जो टेस्ट सीरीज थी उसमें इन्होंने एक क्वेश्चन दिया हुआ था कि नाटो में कौन कौन सी कंट्रीज आती हैं, उसमें कुछ ऑप्शंस दिए थे Europe, North America, South America plus something, ठीक है। तो ऐसे कुछ कंट्रीज दिए हुए थे। तो इसमें केवल नॉर्थ अमेरिका की कंट्री और यूरोप की कंट्रीज हैं, इसमें टोटल थर्टी कंट्रीज हैं। और ये कब बनी थी, नाइनटीन फोर्टी नाइन में नाटो ऑर्गेनाइजेशन बनी थी, ठीक है। कनाडा जो दे रखा है, कनाडा फाउंडिंग मेंबर है नाटो का, ठीक है। जर्मनी बाद में इसका मेंबर बना था, ठीक है। तो बस ये चीज़ ही है कि ये कब बनी थी नाटो, ठीक है। तो ये चीज़ आपने देख ली। और इंडिया तो है ही नहीं इनका सिग्नेटरीज, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्या, इसका आंसर हो गया हमारा सी, ठीक है। एक मिनट, तो ये क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट। अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
तो क्वेश्चन नंबर 52 क्या बोलता है, Which of the following statements are correct with respect to Paleolithic age? Paleolithic age के बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है, हमें करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। सबसे पहली स्टेटमेंट है कि the Paleolithic culture of India developed in the Pleistocene period of ice age. ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। आइस एज के प्लीस्टोसीन पीरियड में जो पैलियोलिथिक कल्चर है वो डेवलप हुई थी, ठीक है। सेकंड है the characteristic tools of Paleolithic age were flakes and microliths. देखो आपको ये पता होगा कि चलो आपको फ्लेक्स के बारे में नहीं पता, लेकिन आपको माइक्रोलिथ के बारे में तो पता है। माइक्रोलिथ अगर आपने एंशिएंट History पढ़ी है तो ये तो जरूर पढ़ा होगा कि जो माइक्रोलिथ है वो किसका, अ, अ, सिग्निफिकेंट फीचर है, ये मीजोलिथिक फेज का है। किसका सिग्निफिकेंट फेज है ये? मीजोलिथिक फेज के इंपॉर्टेंट टूल्स हैं, ठीक है। मीजोलिथिक फेज का करेक्टरिस्टिक फीचर है माइक्रोलिथ्स। तो जो माइक्रोलिथ्स हैं वो कहाँ पाए जाते हैं? मीजोलिथिक फेज में। वो पैलियोलिथिक एज के करेक्टरिस्टिक टूल नहीं है। लेकिन हाँ फ्लेक्स जो है वो क्या है, वो तो है, लेकिन दोनों इसने बोल रखे हैं तो दोनों तो पैलियोलिथिक एज के नहीं है। तो जो सेकंड स्टेटमेंट है वो हमारी क्या हो जाती है, रॉन्ग हो जाती है, ठीक है। और थर्ड स्टेटमेंट क्या बोलता है, the Paleolithic sites are found in hilly slopes and river valleys of countries and are absent in alluvial soils of Indus and the Ganga. इसने बोला है कि जो पैलियोलिथिक साइट्स हैं वो हिली स्लोप्स में पाई जाती हैं और रिवर वैलीज में पाई जाती हैं कंट्री की, और वो जो एलुवियल प्लेन है इंडस और गंगा के वहाँ पे नहीं पाई जाती, वहाँ से एब्सेंट है। तो ये स्टेटमेंट भी सही है, ठीक है। ये स्टेटमेंट भी सही है कि Palaeolithic sites mainly hilly areas में पाई जाती हैं, ठीक है, रिवर वैलीज में पाई जाती हैं, जबकि ये इंडस और गंगा के वहाँ पे नहीं पाई जाती हैं, ठीक है। देखो इन चीज़ों, इनमें ना कुछ कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। मतलब ये जब ये जो एज है ना पैलियोलिथिक, मीजोलिथिक, नियोलिथिक, इसमें आपको टूल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। टूल्स इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि किस एज से कौन-कौन से टूल्स आते हैं, ठीक है। जैसे कि आपने पहले भी, अ, मैंने बताया था इसमें कि पैलियोलिथिक में, मीजोलिथिक में आपको कैसे करना है। देखिए सबसे पहले आता है पैलियोलिथिक, ठीक है। पैलियोलिथिक एज सबसे लॉन्गेस्ट फेज है, ठीक है। पैलियोलिथिक एज क्या है, सबसे लॉन्गेस्ट फेज है, ठीक है। इसमें तीन फेजेस आते हैं, upper Palaeolithic, sorry early Palaeolithic मान लो सबसे पहले, ठीक है। फिर आ जाता है आपका मिडल पैलियोलिथिक, फिर आ जाता है लोअर पैलियोलिथिक, ठीक आता है, फिर आ जाता है, अ, मिडल, फिर अपर, ठीक है, ये अपर है, ठीक है। ये क्या है, early, early middle upper Mesolithic phase, उसके बाद आ जाता है हमारा नियोलिथिक फेज, ठीक है। अब सबसे पहले देखो जो हमारा पैलियोलिथिक फेज थे उसके तीन फेजेस हैं, ये अर्ली पैलियोलिथिक, ये मिडल पैलियोलिथिक, ये upper palaeolithic, mesolithic phase and neolithic phase, ठीक है। अब जो अर्ली पैलियोलिथिक है वहाँ पे जो मेन मेन टूल्स हैं वो कौन कौन से हैं, ठीक है। वहाँ पे चार मेजर टूल्स हैं, जैसे कि चॉपर, ठीक है, चॉपिंग टूल, ठीक है, उसके बाद हैंड एक्स, उसके बाद क्लेवर, ठीक है। उसके बाद जो मिडिल पैलियोलिथिक है वहाँ पे जो सबसे फेमस है वो है फ्लेक्स। मिडिल पैलियोलिथिक में सबसे फेमस क्या है, फ्लेक्स। फ्लेक्स में भी दो तीन आते हैं, जैसे कि ब्लेड्स, उसके बाद आता है स्क्रैपर, उसके बाद आते हैं हमारे पॉइंट्स, ठीक है। फिर आ जाता है हमारा अपर पैलियोलिथिक। अपर पैलियोलिथिक में जो सबसे फेमस है वो होते हैं फ्लिंट टूल्स। कौन से? फ्लिंट टूल्स, ठीक है। फ्लेक्स और फ्लिंट्स, ये वर्ड्स याद रखना, ठीक है। इसमें आते हैं mainly burins and bone tools, ठीक है। इसमें आते हैं मेनली ब्यूरिन्स और बोन्स टूल्स। अब जो मीजोलिथिक है, अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया मीजोलिथिक में क्या फेमस है सबसे ज़्यादा, माइक्रोलिथ्स, ठीक है, माइक्रोलिथ सबसे ज़्यादा फेमस है। अब नियोलिथिक की बात करें, यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या फेमस है, यहाँ पे है पॉलिश्ड टूल्स। यहाँ पे क्या है, पॉलिश्ड टूल्स सबसे ज़्यादा फेमस है, ठीक है। इनके करेक्टरिस्टिक फीचर की यहाँ पे अब हमारी बात चल रही है, उसमें भी जैसे कि आ जाता है सेल्ट, सी ई एल टी, ठीक है, सी ई एल टी आ जाता है हमारा, इसमें भी इम्पोर्टेंट फीचर, ठीक है। वो इसका जो पॉलिश टूल में आता है। ये क्या हो गए हमारे, ये हो गए कि हमारे टूल्स किस किस फेज में कौन कौन से इंपॉर्टेंट हैं टूल्स, ठीक है, ये हो गए हमारे टूल्स। अब एक चीज़ देखना, इनमें हमें एक क्या चीज़ देखनी है, हमें एक चीज़ देखनी है, ठीक है, कि यहाँ पे कोई भी बुरियल ग्राउंड, बुरियल ग्राउंड्स हमें नहीं मिलते हैं, ठीक है। यहाँ पे इन फेजेस में मेनली आपको क्या मिलेगी, इन फेजेस में, इन सब फेजेस में आपको हंटिंग एंड गैदरिंग मिलेगी, हंटिंग एंड गैदरिंग, ठीक है, हंटिंग एंड गैदरिंग मिलेगी। और यहाँ पे बरियल ग्राउंड्स भी आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है, इन तीनों फेजेस में, मतलब पैलियोलिथिक में, ठीक है। जब आप मेसोलिथिक में आओगे तो यहाँ पे आपको एनिमल डोमेस्टिकेशन यहाँ पे स्टार्ट होती है, ठीक है, एनिमल डोमेस्टिकेशन यहाँ पे क्या होती है, स्टार्ट होती है। यहाँ पे अगर बात करें नियोलिथिक, यहाँ पे एग्रीकल्चर स्टार्ट होती है हमारी, ठीक है, एग्री वो तो वहीं पे स्टार्ट हो गई थी एनिमल डोमेस्टिकेशन, यहाँ पे एग्रीकल्चर भी स्टार्ट होती है। और यहाँ पे हमें बुरियल्स के साइंस भी दिखते हैं, जैसे कि बुर्जा होम, बुर्जा होम एक जगह है कहाँ पे, जम्मू एंड कश्मीर में। अगर आपने हमारे previous year question की सीरीज देखी है उसमें भी ये क्वेश्चन आया हुआ है, यूपीएससी के पेपर में भी, कि बुर्जा होम के बारे में कोई क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। जाके देखना कौन सा क्वेश्चन था वो। तो बुर्जा होम जो था वहाँ पे डॉग्स को अपने मास्टर्स के साथ बरी किया हुआ था, ठीक है। तो ये वहाँ पे मिलते हैं, तो यहाँ पे बरियल के साइंस मिलते हैं, ठीक है। तो ये देखो, ये कुछ कुछ चीज़ें हैं जो आपको कई फेजेस के बारे में आपको याद रखनी है। माइक्रोलिथ किसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, पॉलिश टूल कहाँ के हैं और कौन से टूल्स कहाँ पे सबसे ज़्यादा फेमस हैं, ठीक है। तो जो हमारा ये वाला क्वेश्चन है ये हो जाता है कंप्लीट, क्वेश्चन नंबर 52, ठीक है। इसका आंसर क्या हो गया, second is wrong, third correct है, फर्स्ट करेक्ट है, तो क्या आंसर हो गया बी, ठीक है, आंसर हो गया बी। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 53 पे। क्वेश्चन नंबर 53 क्या बोलता है, with reference to chronicle commission by Mughal empire consider the following statement. First है Razmnama was Persian version of Mahabharata. जो रजमनामा था वो पर्शियन वर्जन था महाभारत का, ये स्टे, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ठीक है। रजमनामा क्या था, पर्शियन वर्जन था महाभारत का, ठीक है। सेकंड है the centre of manuscript production was known as Kitab Khana. जो जहाँ पे भी मैनुस्क्रिप्ट बनती थी वहाँ पे उसको क्या बोला जाता था, किताब खाना बोला जाता था, बिल्कुल सही। थर्ड है all books in Mughal empire were hand written. जितनी भी बुक्स थी मुगल एम्पायर में वो सारी क्या थी, हैंड रिटन थी। तो ये स्टेटमेंट भी हमारी क्या है, बिल्कुल सही है कि वहाँ पे जितनी भी बुक्स थी वो क्या थी, सारी बुक्स हैंड रिटन होती थी उस टाइम पे। उस टाइम पे तो कुछ था नहीं प्रिंटिंग प्रेस वगैरह का सिस्टम, ठीक है, तो हैंड रिटन ही थी। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ही स्टेटमेंट सही है, तो आंसर क्या आ गया हमारा बी, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 54 पे। इंडस वैली सिविलाइजेशन में लोस्ट वैक्स टेक्निक प्रीडोमिनेंटली कहाँ पे यूज हुई है? तो लोस्ट लोस्ट वैक्स टेक्निक सबसे ज़्यादा कहाँ यूज हो सकती है, स्कल्पचर बनाने में, क्योंकि अंदर से स्कल्पचर बना देंगे और उसके बाद जो बाहर की वैक्स है वो उतर जाएगी, ठीक है, तो वो अंदर स्कल्पचर बच जाएगा, तो स्कल्पचर बनाने में सबसे ज़्यादा यूज होती थी, ठीक है। मेनली ब्रॉन्ज कास्टिंग के लिए मेनली यूज होती थी, किसके लिए, ब्रॉन्ज की जो वो बनाने के लिए, इंडस वैली सिविलाइजेशन में ब्रॉन्ज के जो स्कल्पचर्स हैं वो बनाने के लिए सबसे ज़्यादा फेमस थी, ठीक है। तो अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 55 पे। व्हाट इज लिंटे होम, ये क्या है, a term recently seen in news. ये न्यूज़ में एक टर्म थी, ये क्या है, ठीक है। <clears throat> देखो तो ये क्या है, देखो एक एक आर्टिफिशियल आइलैंड बनाया जा रहा है, ठीक है। क्या है, एक आर्टिफिशियल आइलैंड बनाया जा रहा है कोपेनहेगन सिटी को बचाने के लिए। राइजिंग सी लेवल क्योंकि हो रहा है तो उस सिटी को बचाने के लिए तो एक आर्टिफिशियल आइलैंड बनाया जा रहा है, ठीक है। और ये क्या करेगा, ये मतलब कोपेनहेगन सिटी को डूबने से तो बचाएगा, साथ में ही बहुत सारे लोगों को हैबिटेट भी प्रोवाइड करेगा, होम्स भी प्रोवाइड करेगा। अप्रोक्स 35,000 लोगों को ये होम्स प्रोवाइड करेगा ये आइलैंड, ठीक है। तो कोपेनहेगन मतलब मेनली कौन बना रही है, डेनमार्क की गवर्नमेंट ये आइलैंड बना रही है, ठीक है। लेकिन अभी ये न्यूज़ में इतना ज़्यादा क्यों है, क्योंकि यहाँ पे इन्वायरमेंटल कंसर्न के कारण ये बैकलैश फेस कर रहा है ये वाला प्रोजेक्ट, ठीक है। तो ये वाला एक आइलैंड का नाम है जो बनाया जाएगा डेनमार्क गवर्नमेंट के द्वारा, ताकि कोपेनहेगन जो सिटी है वो डूबे ना जब जैसे ही सी लेवल राइज करे, ठीक है, ड्यू टू क्लाइमेट चेंज और ग्रीन हाउस इफेक्ट, इन सब की वजह से, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाता है बी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 56 पे। Which of the following Harappan cities are located in India? कौन सी हड़प्पन सिटीज़ हैं जो हमारी इंडिया में लोकेटेड है, ठीक है, इंडिया में हमारी कौन सी लोकेटेड है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले रांगपुर, रोजडी, चान्हूदारो, सुरकोटाडा, सुख्ता जेंडोर। देखो ये जो सुख्ता जेंडोर है ना, ये तो पाकिस्तान में लोकेटेड है, और जितने भी ये दारो वाली सिटीज़ हैं ये भी वहाँ पे लोकेटेड है पाकिस्तान में, ठीक है। जो भी जहाँ पे भी दारो दारो आए ना, मोहनजोदाड़ो, चान्हूदारो, तो ये सारी सिटीज़ कहाँ पे पाकिस्तान में है। सुख्ता जेंडोर ये भी पाकिस्तान में है, ठीक है। तो ये थर्ड और फिफ्थ, जो थर्ड और फिफ्थ है ये दोनों क्या है, ये जो है सुख्ता जेंडोर ये ग्वादार के पास है, जहाँ पे ग्वादार पोर्ट है ना वहाँ वहाँ है, ठीक है, उसी के आसपास है सुख्ता जेंडोर ये सिटी, ठीक है। तो ये दोनों कहाँ होगी, पाकिस्तान में। तो इसने बोला कि कौन सी इंडिया में लोकेटेड है, तो थर्ड एंड फिफ्थ को काट दो, फिफ्थ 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 आपने एक काट दिया तो डायरेक्ट आंसर आ गया सी, ठीक है। तो सुख्ता जेंडोर कहाँ होगी, पाकिस्तान में होगी, और ये कहाँ होगी, ये पाकिस्तान में होगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी कि कौन सी सिटी कहाँ पे है, तो ये आपको पता ही होना चाहिए। रांगपुर, रोजडी ये दोनों ही कहाँ पे हैं, गुजरात में है, ठीक है। रांगपुर, रोजडी ये दोनों ही गुजरात में है, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सुरकोटाडा भी इंडिया में है, तो ये सारी ही आपको पता चल गई हैं, ठीक। मोहनजोदाड़ो, चान्हूदारो बता दिया आपको। राखी गढ़ी, बनावली कहाँ पे है, हरियाणा में है, ये भी वो वाली साइट है। रांगपुर, रोजडी और सुरकोटाडा भी गुजरात में है, ठीक है। एक चीज़ ध्यान रखना, ये भी कहाँ पे है, गुजरात में है, ठीक है। और रांगपुर, रोजडी भी गुजरात में है, ठीक है। तो ये कुछ कुछ चीज़ें आपको याद रखनी थी कि ये कहाँ कहाँ पे, इनकी पोजीशन मैप में जाके देखना, ठीक है। मैप में देखना इनकी पोजीशन कहाँ कहाँ पे है, ठीक है। कहीं नॉर्थ टू साउथ लगानी आ जाए हड़प्पन साइट्स, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप इनको जाके देखो मैप में कि ये सिटीज़ कहाँ कहाँ पे लोकेटेड है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 57 पे। शेडो पपेट्री के बारे में बात चल रही है, हमें नहीं पता कौन सी है, ठीक है, हमें बतानी है। The shadow puppetry uses puppets, puppets use होते हैं जो साइज में बड़े होते हैं and have a jointed waist, उनकी वेस्ट जुड़ी हुई होती है, शोल्डर्स, एल्बोज, नी सब कुछ जुड़ा हुआ होता है। The puppets are coloured on both sides as a result of which they cast coloured shadows on screen. दोनों साइड से कलर्ड होते हैं। The music is mainly classical music and the themes of puppet plays are drawn from the epics like Ramayana. It is mainly prevalent in the states of Andhra and Telangana. देखो आपको पपेट्स के जो स्टेट्स है ना मेनली वो ही ध्यान रखने हैं, ठीक है। आप उस क्वेश्चन को कर ही लोगे, अगर आपको स्टेट्स ध्यान है ना तो आप उसको कर लोगे उस क्वेश्चन को, ठीक है।
जब तक आपके प्री की बात है, ठीक है। तो आंध्रा और तेलंगाना, आंध्रा और तेलंगाना में एक ही सबसे ज़्यादा फेमस है शेडो पपेट्री, और वो कौन सी है, वो पपेट्री कौन सी है, वो पपेट्री है थोलू बोमलाता, ठीक है। कौन सी है वो है थोलू बोमलाता। शेडो पपेट्री है आंध्रा और तेलंगाना की, ठीक है। रामायण, महाभारत, पुराण, इन सबसे इसके थीम वो ड्रॉ किए जाते हैं। अब कुछ कुछ चीज़ें मैं एक बार आपको लिखवा रही हूँ, क्या पपेट्री के बारे में, ठीक है। पपेट्री मेनली फोर टाइप्स की होती है, टोटल पपेट्री फोर टाइप्स की होती है। कौन कौन सी टाइप्स हैं वो, कौन कौन सी टाइप्स हैं, देखो सबसे पहले आती है हमारी स्ट्रिंग पपेट्री, ठीक है, सबसे पहले आती है स्ट्रिंग पपेट्री। फिर आती है हमारी दूसरी शेडो पपेट्री, ठीक है, शेडो पपेट्री। उसके बाद आती है हमारी ग्लव पपेट्री, पपेट्री बोल रही हूँ, ठीक है। और उसके बाद आती है हमारी रोड पपेट्री, ठीक है। अब सबसे पहले स्ट्रिंग पपेट्री की हम बात करते हैं, तो स्ट्रिंग पपेट्री में भी हमारे चार आते हैं, ठीक है। सबसे पहले आता है हमारा कठपुतली, ठीक है। कठपुतली कहाँ का है, राजस्थान का है, आप इसको पता है, इसमें लेग्स नहीं होते, ठीक है। पहले वाले लेक्चर में आया था हमारा कि इसमें क्या होते हैं, लेग्स नहीं होते, ठीक है, लेग्स एब्सेंट होते हैं। स्टेट्स आपको बस ध्यान रखनी है, ठीक है, मैं आपको बिल्कुल कुछ नहीं रटवा रही हूँ अभी, ठीक है। कुंढई, कुंढई, ठीक है, कुंढई, ये ये क्या है, ये जो पपेट्री है स्ट्रिंग पपेट्री, और कहाँ पे पाई जाती है, उड़ीसा में पाई जाती है। फिर आती है हमारी गोम्बिएटा, ठीक है, गोम्बिएटा, ये पपेट्री है, ये भी स्ट्रिंग पपेट्री, और ये कहाँ पे पाई जाती है, कर्नाटका में पाई जाती है। एक फोर्थ नंबर की इसमें बच जाती है, वो है बोमालट्टम। सॉरी मेरे को बहुत ज़्यादा तेज़ वायरल हो रखा है, सो वन मिनट प्लीज़। फिर आती है हमारी बोमलट्टम। बोमलट्टम कहाँ की है, ये है हमारी तमिलनाडु की, ठीक है। किस में आते हैं, स्ट्रिंग पपेट्री में। फिर आते हैं हमारे क्या, शेडो पपेट्री, ठीक है। शेडो पपेट्री में कौन से आते हैं, सबसे पहले आता है अभी जो हमने देखा था थोलू बोमलाता, ठीक है। थोलू बोमलाता कहाँ का है, कर्नाटका। ये थोलू बोमलाता कहाँ की है, गलत बता दिया मैंने, कहाँ की है, आंध्रा की, जो हमने अभी पढ़ा था, ठीक है। थोलू बोमलाता कहाँ की है, आंध्रा की। उसके बाद है रावण छाया, उसके बाद क्या है, रावण छाया। ये रावण छाया कहाँ की है, उड़ीसा की, ठीक है। उसके बाद है हमारा तोगालू, तोगालू गोम्बियाता, ठीक है, गोम्बियाता समथिंग ऐसा नेम है। ये कहाँ की है? ये भी आंध्रा की है, ये भी कहाँ की है? आंध्रा की है, ठीक है। उसके बाद आती है हमारी ग्लव पपेट्री। ये कहाँ की है? सबसे ग्लव पपेट्री में आती है, एक ही नाम आता है उसका, उसको बोलते हैं पावा कोथू, उसको बोलते हैं पावा कोथू, और ये कहाँ की है? केरला की है, ठीक है। कठपुतली से ये काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड है। उसके बाद आती है हमारी रोड पपेट्री। रोड पपेट्री में पहला नाम आता है यमपुरी का, ठीक है, यमपुरी। ये पपेट्री कहाँ पे होती है? बिहार में होती है, ठीक है। और इसके बाद आता है हमारा सेकंड नाम पुतुल नाच का, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा नाम पुतुल नाच का। ये कहाँ पे होती है? बंगाल, उड़ीसा एंड आसाम, ठीक है। बंगाल, उड़ीसा एंड आसाम में हमारी ये वाली पपेट्री जो है ये होती है, ठीक है, ठीक है। ये देखो मैंने करवा दिया, लेकिन देखो ये तोगालू बोमयाता ये जो है ना, ये तो है कर्नाटका की, ठीक है। मैं दोनों अपोजिट लिखवा दिए थे, सॉरी, ठीक है। तो ये है, ये अब बिल्कुल सही लिखवा दिया। थोलू बोमलाता कहाँ की है? आंध्रा की है। और तोगालू गोमियता कहाँ की है? कर्नाटका की है, ठीक है। मेरे को थोड़ा कंफ्यूजन हो गया था। उसके बाद ये रावण छाया उड़ीसा की है, और ये सारी बता दी मैंने। स्ट्रिंग पपेट्री में चार आती हैं, और इसमें शेडो पपेट्री में तीन आती हैं, ग्लव पपेट्री में एक आती है, और रोड पपेट्री में दो आती है। तो आपको देखो सारी ही अलग अलग स्टेट की हैं, कर्नाटका से केवल दो ही हैं, गोमियता और तोगालू गोमियता, ठीक है, ये दोनों कर्नाटका से हैं। और उसके बाद उड़ीसा से भी हमारी दो ही हैं, एक तो कुंडई है और एक रावण छाया है, ठीक है। उसके बाद आंध्रा से हमारी एक ही है थोलू बोमलता, ठीक है। उसके बाद कठपुतली राजस्थान की है, पाव, पावाकोठू केरला की है, और यमपुरी बिहार की है, और पुतुल नाच बंगाल, उड़ीसा और बिहार की है। तो किस कोई भी स्टेट मैच नहीं करती है, ठीक है। तो ये जो नाम है ये सारे मैच ही कर रहे हैं, तो आपको याद करने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। यही चार टाइप की पपेट्री इंडिया में पाई जाती है, तो इन चीज़ को याद रखना, ठीक है। एक है बोम्मलत्तम, ठीक है, बोम्मलत्तम देखो ये थोड़ी अलग है, बोम्मलत्तम तमिलनाडु की है, और जो थोलू बोमलत्ता ये कहाँ की है? आंध्रा की है। बस ये आपको थोड़े थोड़े से नाम याद रखने हैं, यही टाइप की पपेट्री इंडिया में पाई जाती है, बस इसके नाम आपको ध्यान रखते हैं, ठीक है। पावा कोथू मैंने बता दिया अभी, जो भी थी, जो भी थी ये रही पावा कोथू कहाँ की है? ग्लव पपेट्री है, ठीक है। पावा कोथू क्या है? ये ग्लव है। ये यमपुरी क्या है? ये रोड है, ठीक है। बोमलत्तम अभी बताइए ये तमिलनाडु है, और थोलू बोमलत्तम कहाँ पे है? आंध्रा और तेलंगाना में है, ठीक है, आंध्रा और तेलंगाना में है। तो ये चीज़ें आपको अब ध्यान देनी चाहिए, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नितिन सिंघानिया का चैप्टर नंबर एट, आप इसको जाके डिटेल में भी पढ़ सकते हो, ठीक है। नितिन सिंघानिया का चैप्टर नंबर एट, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट पे। Which of the following school does not belong to Orthodox Philosophical School of India? Orthodox Philosophical School से कौन सा बिलोंग नहीं करता है? डज नॉट बिलोंग, ठीक है। ऑर्थोडॉक्स फिलोसॉफिकल स्कूल से कौन सा बिलोंग नहीं करता है? मैंने दो तीन बार बताया, प्री, previous year question अगर आपने देखे हैं तो आप इसको बता दोगे। देखो योगा, न्याय, वैशेषिका तीनों ही किसमें है, ऑर्थोडॉक्स स्कूल में आते हैं। जो आजीविका सेक्ट है वो नहीं आता इसमें, किसमें, ऑर्थोडॉक्स इसमें नहीं आता, वो अनऑर्थोडॉक्स में आता है आजीविका वाला, ठीक है। बुद्धिज्म, जैनिज्म, चारवाक, ठीक है, बुद्धिज्म, जैनिज्म, चारवाक, ये तीनों भी किसमें आते हैं, अनऑर्थोडॉक्स में आते हैं, अनऑर्थोडॉक्स। और ये वाला भी किसमें आता है, अनऑर्थोडॉक्स में ही आता है। और आजीविका को किसने किया था, मक्काली घोषला ने, ठीक है, मक्काली गोशाला ने इनको फाउंड किया था, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, आंसर आ गया डी। ये मैं पहले भी करवा चुकी हूँ, ठीक है, इसलिए अभी इसको दोबारा मैं एक्सप्लेन नहीं करने वाली हूँ, पहले लेक्चर में भी मैं करवा चुकी हूँ। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 59 पे। हमें बतानी है गुप्ता के टाइम पे सोशल कंडीशंस। कल ही मैंने बताई थी गुप्ता के टाइम की सोशल कंडीशंस, ठीक है। पहला पता नहीं कौन सा क्वेश्चन था, पहले ही कुछ क्वेश्चंस में था, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं इनकी सोशल कंडीशंस। सबसे पहले caste system became rigid during Gupta. बिल्कुल गुप्ता के टाइम पे जो कास्ट थी वो रिजिड हो गई थी। Women and Shudras were allowed to listen to religious text. जो वो थे वुमेन और शूद्राज, उनको रिलीजियस टेक्स्ट सुनने को अलाउ किया गया। बिल्कुल ये सुन सकते थे लेकिन पढ़ नहीं सकते थे, ठीक है, सुन सकते थे। थर्ड है women of upper varna were free to earn their livelihood. ये स्टेटमेंट गलत है, क्यों? क्योंकि जो अपर वर्ण की औरत थी अगर वो बाहर काम करने जाती तो उनका स्टेटस कम हो जाता था, ठीक है। तो वुमेन अपर वर्ण की काम नहीं कर सकती थी, लेकिन हाँ लोअर वर्ण की वुमेन जरूर काम कर सकती थी, ठीक है। लोअर वर्णा की वुमेन काम कर सकती थी लेकिन अपर की नहीं काम कर सकती थी, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग हो जाती है और first and second statement correct है, तो आंसर आ गया हमारा ए, ठीक है। और गुप्ता के बारे में जो एक्सप्लेनेशन था वो हम अच्छे से पिछले चैप्टर में कर चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके पहले वाला चैप्टर जो लेक्चर है वो देख सकते हो। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 60 पे। <clears throat> पति वेदकास क्या थे, ठीक है। पति वेदकास जो मौर्यन पीरियड में टर्म यूज होती थी वो किसके लिए होती थी, ठीक है। तो पति वेदकास क्या थे, पति वेदकास थे officers responsible to report about affairs of people. People के अफेयर्स के बारे में बताने वाले जो ऑफिसर्स थे उनको बोल, बोला जाता था पति वेदकास, ठीक है। अशोका ने अपॉइंट किए थे पति वेदकास। किसने अपॉइंट किए थे ये? अशोका ने अपॉइंट किए थे, ठीक है, लोगों के बारे में जानने के लिए, ठीक है। और जो भी एपिग्राफिक्स मतलब जो उस टाइम पे लिखे गए उनमें पतिवेदिका को क्या लिखा गया है, इनको रिपोर्टर्स भी लिखा गया है, ठीक है, इनको रिपोर्टर्स के नाम से भी इनको लिखा गया है, ठीक है। और अगर आप देखो कि मौर्यंस, अब थोड़ा सा मौर्यंस के बारे में देख लेते हैं।
देखो मौर्यंस, अगर मौर्यंस की बात करो, मैंने बताया था मौर्यंस जो थे इनमें कुछ कुछ इंपॉर्टेंट रूलर्स हैं, ये देख लो आप, ठीक है। मौर्यंस के कुछ कुछ इंपॉर्टेंट रूलर्स हुए हैं। उन इंपॉर्टेंट रूलर्स में से सबसे पहले आते हैं हमारे चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्ता, ठीक है, सबसे पहले आते हैं हमारा चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य आते हैं, ये कब से कब तक, 324 से लेकर 297 बीसी में आते हैं, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पे ही आते हैं हमारे मेगस्थनीज, ठीक है, इनके टाइम पे आते हैं हमारे मेगस्थनीज, ठीक है। ग्रीक एम्बेसडर थे ये, ठीक है, ग्रीक एम्बेसडर थे और ये इन्हीं के टाइम पे आते हैं, ठीक है। उसके बाद मेगस्थनीज आते हैं। इनके बाद अगर बात करें तो इन्होंने अपने जो थ्रोन थी वो अपने बेटे के लिए छोड़ दी थी, अपनी गद्दी, ठीक है। फिर ये कहाँ पे चले गए थे, ये चले गए थे कर्नाटका में, ठीक है। अपने जैन मतलब जिनके पैटर्न थे जैन मोंक के साथ ही कहाँ पे चले गए थे, कर्नाटका में चले गए थे। मोंक वर्क नहीं, मोंक, ठीक है, जैन मोंक के साथ ही कर्नाटका में चले गए थे। अब ये जैन मोंक के साथ जब कर्नाटका में गए थे तो जैन मोंक का क्या नाम था, उनका नाम था भद्रबाहु। क्या नाम था उन जैन मोंक का, भद्रबाहु उनका नाम था, जिनके साथ ये कर्नाटका में गए थे, ठीक है। वहाँ पे उन्होंने जैनिज्म को एम्ब्रेस किया और इनकी जो डेथ हुई थी वहाँ पे वो भी जैन ट्रेडिशन के हिसाब से ही मतलब हुई थी, वहीं पे ही स्टार्व्ड हिमसेल्फ टू डेथ, ठीक है, जैन ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग। और कहाँ पे इन्होंने अपने मतलब प्राण छोड़े, ऐसा माना जाता है कि उन्होंने श्रवणा बेला गोला, यहाँ पे उन्होंने अपने मतलब शायद वो उनकी डेथ हुई थी यहाँ पे, और जैन ट्रेडिशन से फिर उनका अंतिम संस्कार किया गया, कुछ ऐसा बोला जाता है चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, ठीक है। भद्रबाहु के साथ ये कर्नाटका में गए थे और मेगस्थनीज इन्हीं के टाइम पे आए थे, ठीक है। इंडिका इन्होंने लिखी थी। अब आ जाते हैं इनके सेकंड रूलर, जो सबसे फेमस रूलर हैं, सबसे क्या मतलब ये तीनों ही फेमस रूलर, बिंदुसार, ठीक है। जो बिंदुसार थे इनके टाइम पे आए थे डाईमाचस, ठीक है, ये भी ग्रीक एम्बेसडर थे, ये भी ग्रीक एम्बेसडर थे, डाईमाचस इनके टाइम पे आए थे। और फिर इन्होंने अपने, हाँ, एक इनके बेटे थे कौन, अशोका, जो सबसे फेमस रूलर थे। अशोका को इन्होंने अप, कौन से एक जगह का गवर्नर बनाया था, फेमस जगह का, वो है उज्जैन, ठीक है, उज्जैन का इन्होंने गवर्नर बनाया था। इनकी डेथ के बाद कौन आ जाते हैं, हमारे अशोका आ जाते हैं, ठीक है। अशोका, इनके बाद तो क्या आ जाते हैं, मतलब फिर अशोका आ जाते हैं, ठीक है। अशोका का तो आपको मेन चीज़ें पता ही हैं। इसमें है ना, देखो इन्होंने इस टाइम पे कुछ कुछ ऑफिसर्स इन्होंने अपॉइंट किए थे, ये चीज़ मेन चीज़ ध्यान रखने की है। इन्होंने कुछ कुछ ऑफिसर्स को अपॉइंट किया था, जैसे कि समाहर्ता, ये थे रिवेन्यू कलेक्टर, ठीक है, रिवेन्यू कलेक्टर। उसके बाद थे परसस्ती, ये क्या थे? प्रिजन हेड। उसके बाद थे सनी दाता, सनी दाता, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है जो अभी लिखवा रही हूँ। ये थे ट्रेजरी हेड, ये कौन थे? ट्रेजरी हेड। और एक थे राजूकास, राजूकास, ये क्या थे? लैंड मेजरर, लैंड मेजरर, ठीक है, लैंड मेजरर। तो ये कुछ थे इसमें फेमस जो इन्होंने ऑफिसर अपॉइंट किए थे, कुछ कुछ इसमें इनके फेमस रूलर्स थे। अशोका के बारे में आप सबसे ज़्यादा पढ़ते ही हो, ठीक है, मौर्यंस में यही सबसे ज़्यादा फेमस थे। तो ये हो गया हमारा ये वाला क्वेश्चन। अब आ जाते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्सटी हो जाता है। तो पतिवेद का क्या थे? ये ऑफिसर्स थे जो अफेयर्स को रीड करते थे। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन पे। It is prominent Jain shrine housing the world tallest monolithic free standing structure. ये वर्ल्ड की tallest monolithic free standing structure है, ठीक है। उसके बाद it was commission by Chamundaraya. Chamundaraya ने इसको कमीशन किया था, जो जनरल इन चीफ और प्राइम मिनिस्टर थे किसके? गंगा किंग्स ऑफ मैसूर के। तो हमें डिस्क्राइब करना है कि, कि किस साइट के बारे में ये बोला जा रहा है, ठीक है, ये किस साइट के बारे में बोला जा बोला जा रहा है, ठीक है। ये था श्रवण बेलागोला, ठीक है। श्रवण बेलागोला में वर्ल्ड की tallest monolithic free standing structure बनाया गया है, ठीक है। और जो यहाँ पे ये यहाँ पे किस चीज़ का स्टैचू है? यहाँ पे गोमतेश्वर का स्टैचू है, गोमतेश्वर, गोमतेश्वर का यहाँ पे सबसे बड़ा, अभी मैंने बताया वहाँ पे किसकी डेथ मानी जाती है, माना जाता है कि वहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य की डेथ हुई थी, ठीक है, वहाँ पे उनकी डेथ हुई थी। और स्टैचू गोमतेश्वर का वहाँ पे बना हुआ है। और ये जगह कहाँ पे है? ये जगह है कर्नाटका में, ठीक है। और ये जो स्टैचू है ये किसका बना हुआ है? ये ग्रेनाइट का बना हुआ है, ठीक है, लॉर्ड बाहुबली का, ठीक है, लॉर्ड बाहुबली का ये स्टैचू बना हुआ है। और हर बारह साल के बाद, हर बारह साल के बाद यहाँ पे क्या होता है? महामस्तक अभिषेक, महा महामस्तक अभिषेक एक सेरेमनी होती है हर बारह साल के बाद यहाँ पे, ठीक है। और ये विद्यागिरी हिल्स में ये जगह पड़ती है, कहाँ पे? विद्यागिरी हिल्स में ये जगह पड़ती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा, ठीक है, कि श्रवण बेलागोला में ऐसा हुआ था, ठीक है। दिलवाड़ा, दिलवाड़ा जगह कहाँ पे है? राजस्थान में। जैन टेम्पल दिलवाड़ा टेम्पल के जगह से ये फेमस है। खजुराहो जगह कहाँ पे है? एमपी में है, ठीक है। और यहाँ पे लास्ट में एक था पावापुरी, ठीक है, यहाँ पे ये पता नहीं कैसे ऑप्शन कट गया है। तो जो पावापुरी जगह है ये भी बिहार में है और ऐसा माना जाता है कि ये बिहार में है और ये माना जाता है कि यहाँ पे महावीर जी का जो था वो निर्वाण हुआ था, महावीरा जी का क्या हुआ था? निर्वाण ही वहाँ पे हुआ था। तो अभी हमने देख लिया कि ये जो सबसे बड़ा है ये किसने बनाया था? गंगा किंग्स ऑफ मैसूर ने बनाया था, चामुंडरिया ने। वर्ल्ड की tallest monolithic free standing structure इसको माना जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा बी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू पे।
हाँ, सिक्सटी टू क्या बोलता है, they are long horizontal cloth scroll painted to honour folk deities of pastoral communities inhabiting the region around Bhilwara in Rajasthan. Rajasthan में ये रहते हैं, भीलवाड़ा में। They have traditionally been painting, painted by a caste Joshis, मतलब अच्छा क्लोथ के बारे में बता रहे हैं, ये लॉन्ग हॉरिजॉन्टल क्लोथ स्क्रॉल हैं। अच्छा, जिनको भीलवाड़ा में रहने वाले लोग हैं, कुछ जोशीज ट्राइब है, वो इसको पेंट करती हैं। तो हमें उनके बारे में बताना है कि ये कौन सी पेंटिंग की बात चल रही है, ठीक है। तो ये कौन सी पेंटिंग्स की बात चल रही है, तो ये, ये पेंटिंग्स है फाड़ पेंटिंग्स। कौन सी पेंटिंग्स है ये, फाड़ पेंटिंग्स की यहाँ पे बात चल रही है, ठीक है। ये फाड़ पेंटिंग्स की यहाँ पे बात चल रही है। अब इसके बाद आती है हमारी बसोली पेंटिंग्स। ये बसोली पेंटिंग्स है, मैंने एक बार मतलब जो प्रीवियस एंशिएंट History के क्वेश्चंस में शायद पहला ही जो क्वेश्चन था वो हमारा ऐसा ही कोई था कि मुगल आर्ट ने किस पेंटिंग को इन्फ्लुएंस किया है, नहीं किया है। तो पहला ही शायद क्वेश्चन था, 1995 में क्वेश्चन आया था। उसमें मैंने बताया था कि पहाड़ी पेंटिंग में दो टाइप की पेंटिंग आती है और उसमें एक पेंटिंग का नाम था बसोली पेंटिंग, ठीक है। तो ये कौन सी पेंटिंग है, ये पहाड़ी एरियाज में होती है, तो ये राजस्थान में तो होगी नहीं। फिर अब पूरी पेंटिंग, पूरी पेंटिंग्स मेनली पूरी पुटाज ये कहाँ पे होते हैं, ये मेनली पूरी जो टेम्पल है कहाँ पे, उड़ीसा में, ये मेनली वहाँ पे होती है। तो देखो, देखो आपको अगर आपने दो स्टेटमेंट्स अच्छे से पढ़ी हैं, बसोली पेंटिंग पहाड़ी पेंटिंग राजस्थान में नहीं होती होंगी, पूरी पेंटिंग्स पूरी उड़ीसा में होती है तो ये भी नहीं होती होंगी। फिर आती है हमारी पिथोड़ो पेंटिंग। अगर आपको नाम भी पता है ना कि किस जगह पे होती है, ये मेनली होती है गुजरात में। कहाँ पे होती है ये, गुजरात में होती हैं। और मेनली इसको जो झबुआ ट्राइब है एमपी की, मेनली इनको कौन पेंट करते हैं, झबुआ ट्राइब जो है एमपी की, वो इनको पेंट करती है, ठीक है, ऑन हाउस की वॉल्स पे, ठीक है। तो अगर आपको इतना भी पता है ना तो भी आप ये क्वेश्चन कर लेते, अगर आपको जगह का भी नाम पता है कि कौन कौन सी जगह पे ये पेंटिंग्स होती हैं, ठीक है। इसलिए प्लेस का नाम ध्यान रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो हमारा जो इस क्वेश्चन नंबर 62 हो जाता है वो कंप्लीट हो जाता है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 63 पे। क्वेश्चन नंबर 63 क्या बोलता है, सल्तनत पीरियड के बारे में हमें कुछ चीज़ें बतानी है। सबसे पहले है Arj e Mamalik was the head of military department and commander in chief of army. जो अर्ज ए ममालिक है वो हेड ऑफ मिलिट्री डिपार्टमेंट है, chief of Arj e Mamalik was the head of military department and commander in chief of army. Second है दीवान, दीवान ए इंसा dealt with all correspondence formal और कॉन्फिडेंशियल ऑफ द स्टेट. और थर्ड है the main responsibility of the Barid was to gather intelligence for the rulers. तो देखो जो, जो बरीद्स हैं उनको क्या कहा जाता है, बरीद्स को इंटेलिजेंस ऑफिसर्स ही कहा जाता है, ठीक है। बरीद को क्या कहा जाता है, इंटेलिजेंस ऑफिसर।
तो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो बरीद की होती थी क्या होती थी? इंटेलिजेंस को गैदर करना, बिल्कुल सही स्टेटमेंट इसने बोली है, ठीक है। सेकंड है कि दीवाने इंसा डेल्ट विद ऑल कॉरेस्पॉन्डेंस, बिल्कुल दीवाने इंसा की पोस्ट क्या थी? ऑल कॉरेस्पॉन्डेंस की थी, ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। फर्स्ट है अरीजे मुमालिक was head of military department, ये भी सही है कि अरीजे मुमालिक किसके हेड होते थे? मिलिट्री डिपार्टमेंट के हेड होते थे। और डिपार्टमेंट को क्या बोला जाता था? दीवाने अर्ज, दीवाने अर्ज जो कि बलबन ने शुरू किया था, ठीक है, दीवाने अर्ज मिलिट्री डिपार्टमेंट, तो बिल्कुल सही है, यही होते थे। And the commander in chief of army, ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि जो कमांडर इन चीफ होते थे जो आर्मी के, वो सुल्तान हिमसेल्फ होता, जो भी सुल्तान बनता था वही कमांडर इन चीफ होता था आर्मी का, ना कि कोई भी गवर्नर वगैरह, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना कि सुल्तान ही कमांडर इन चीफ होता था, कोई ये अर्जी मुमालिक नहीं होता था। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या हो जाती है हमारी? रॉन्ग हो जाती है, मतलब टोटल रॉन्ग हो जाती है। पहला हाफ स्टेटमेंट करेक्ट है, हाफ गलत है, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट हो गई हमारी रॉन्ग, और फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग होते ही डायरेक्ट हमारा आंसर क्या आ जाता है? डी, ठीक है। डायरेक्ट हमारा आंसर क्या आ जाता है? डी। अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर 64 पे। क्वेश्चन नंबर 64 हमें क्या बोलता है? This traditional theatre art has evolve from folk form such as Gondhal, Jagran and Kirtan. Gondhal, Jagran और कीर्तन से ये चीज़ आई है, ठीक है। उसके बाद है in this female actress known as Murki, यहाँ पे जो फीमेल एक्ट्रेस है उनको मुर्की बोला जाता है, जो इस डांस में चीफ एक्सपोनेंट होते हैं प्ले की। इमोशंस डिस्प्ले किए जाते हैं through dance with combination of classic music, nimble footwork and lucid gestures, ठीक है। तो ये कहाँ पे होता है? देखो ये नॉर्मल सबको पता है ये कहाँ पे होता है, तमाशा में ऐसा होता है, ठीक है। तमाशा में ऐसा होता है कि ये सारी चीज़ें होती है, ठीक है। वहाँ पे फीमेल्स वो करते हैं और इसमें मेनली जो चीज़ें कहाँ से ली जाती हैं, यहाँ पे मेनली इवॉल्व होती हैं गोंधल, जागरण और कीर्तन से, ठीक है। नॉर्मली नॉर्थ इंडिया में लगभग सबको ही ये चीज़ पता होती है, ठीक है। तो हमारा जो ये क्वेश्चन हो गया इसका आंसर क्या हो गया? बी, ठीक है। अब ये भावना, ये भावना का होता है, ये भावना क्या होता है, ये कहाँ होता है? ये असम में होता है, ठीक है, ये असम में होता है। थिएटर परफॉर्मेंस है ये, क्या ये थिएटर की परफॉर्मेंस है, ठीक है। इसमें मेनली, और ये मेनली किसने मेनली क्रिएट किया था? शंकरा देवा ने, ठीक है, शंकरा देवा ने, शंकरा देवा ने इनको क्रिएट किया था, ठीक है, शंकराचार्य शंकरा देवा, ठीक है। रिटर्न ये कब कब रिटर्न था? सिक्सटीन सेंचुरी के अर्ली में इसको रिटर्न किया गया था। और इसमें जो प्लेज होते हैं उनको मेनली क्या बोला जाता है? उनको अंकिया नाट भी बोला जाता है। प्लेज होते हैं उनको क्या बोला जाता है? अंकिया नाट भी बोला जाता है मेनली, ठीक है। और जो स्टेज होती है उसको भावना बोलते हैं, स्टेज को भावना बोलती हैं। और जो प्लेज होते हैं उनको अंकिया नाट बोला जाता है। और जो अंक एक्टर्स होते हैं उसमें एक्टर्स होते हैं, एक्टर्स को क्या बोला जाता है? भौरिया, क्या बोला जाता है? एक्टर्स को भावरिया बोला जाता है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। फिर आ जाता है, आ, हाँ इसमें ठीक है, इसने इसको डेवलप किया था। और यहाँ पे जो म्यूजिक यूज होता है उसको बोलते हैं बोरगीत, ठीक है, म्यूजिक यूज होता है वहाँ पे होते हैं बोरगीत, ठीक है। और डांस मेनली कहाँ से लिया जाता है? यहाँ से, यहाँ पे जो मेनली डांस है वो सतरिया डांस से लिया जाता है, ठीक है, डांस मेनली सतरिया डांस जैसा होता है। और यहाँ पे जो लैंग्वेज यूज होती है, लिटरल जो लिटरेरी लैंग्वेज यहाँ पे है वो कौन सी है? ब्रिजावली। कौन सी लैंग्वेज है? ब्रिजावली, ठीक है, ब्रिजावली यहाँ पे मेन लैंग्वेज यूज होती है। फिर आ जाता है हमारा दश अवतार। ये क्या है? ये भी थिएटर है, ठीक है, ये साउथ कोंकण रीजन में है, मतलब महाराष्ट्र और गोवा में होता है, ये महाराष्ट्र और गोवा में मेनली होता है। फिर है था थिरुकोथु। थिरुकोथु का एक स्ट्रीट प्ले है और ये तमिलनाडु में होता है थिरुकोथु, ठीक है। और मेनली इसमें एट प्लेज होते हैं, द्रौपदी की लाइफ पे बेस होते हैं। एट प्लेज होते हैं जो मेनली द्रौपदी की लाइफ पे बेस होते हैं और थीम मेनली महाभारत से इसमें लिए जाते हैं। यहाँ पे ओपन एयर में जो परफॉर्मेंस है वो की जाती है और जो थिएटर होता है ओपन एयर में उसको बोलते हैं शाबाई। क्या बोलते हैं उस थिएटर को? शाबाई उस थिएटर का नाम बोला जाता है, ठीक है, थिएटर का नाम शाबाई बोलते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। थेरुकोथु पढ़ लिया आज हमने, पढ़ लिया, ठीक है। अगर आपको टर्म मेनली ध्यान देनी चाहिए कि ये कहाँ से रिलेटेड थी, हमने पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है, बस पेपर में इतना ही काम आता है, ठीक है। History आजकल बस ऐसी ही आ रही है, आपने कहीं सुना है तो आप कर लोगे, सारे ही क्वेश्चन लगभग ऐसे आ रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा ना प्रेजेंस ऑफ माइंड के साथ इन क्वेश्चंस को देखो, मत ये मत देखो कि फालतू की बातें बताई जा रही है या कुछ कुछ ऐसे ही करे जा रही है फालतू में, क्योंकि मेरे को कोई शौक नहीं है फालतू की बातें बताने का, लेकिन हाँ काम की बातें बताने का मेरे को बहुत शौक है, ठीक है। तो चलिए, ये तमिलनाडु से रिलेटेड है, ये महाराष्ट्र से है, ठीक है, ये तमाशा और ये भावना असम से है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर जो 64 है वो हो जाता है कंप्लीट। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 65 पे। With reference to Greek and Roman accounts of the first and second century AD हमें बतानी है स्टेटमेंट्स, दो स्टेटमेंट दे रखी हैं। सबसे पहले बोला है Ptolemy's geography written in Greek gives valuable data on India geography and commerce. ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि जो टोलेमी की जो ज्योग्राफी है वो मेनली इंडिया की ज्योग्राफी और कॉमर्स के बारे में बताती बताती होगी, ठीक है। सेकंड है Pliny's Naturalia Historica written in Latin gives valuable data on trade between India and Italy. बिल्कुल हिस्टोरिया है तो History में जो भी चीज़ें होंगी वो बताती होगी, तो ये भी स्टेटमेंट सही है, तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है, तो आंसर क्या आ गया हमारा सी। इसमें कुछ ज़्यादा जानने लायक है नहीं हमारा, तो आंसर हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 66 में। दे आर मिनिएचर पेंटिंग्स। सबसे पहले ये कौन सी है? मिनिएचर पेंटिंग्स हैं, ठीक है। फर्स्ट हाफ ऑफ सिक्सटीन सेंचुरी से बिलोंग करती हैं और इसमें मेनली चोरा पंशिका मतलब 55 verses of thief by Bilhana, ये इसमें इलस्ट्रेशन की गई है, ठीक है। They are style of painting is purely indigenous style है एंड वेस्टर्न इंडियन आर्ट से ये लिया गया है और किसी भी पर्शियन और मुगल स्टाइल ऑफ पेंटिंग का इसमें कोई इन्फ्लुएंस दिखाई नहीं देता। 1995 का ये क्वेश्चन है, ठीक है। ऐसा ही क्वेश्चन 1995 में भी पूछा गया था, जिसमें मुगल और वेस्टर्न इंडियन का कोई ऐसा पूछा गया था कि मुगल स्टाइल ऑफ पेंटिंग किस पेंटिंग को इन्फ्लुएंस नहीं करती है, ठीक है। तो इसका जो मेन है वो है कुलधर। कुलधर ग्रुप जो, जो है वो मेनली, अ, किसी भी उसको वो नहीं करते हैं, ठीक है। और ये जो पाला है ये कहाँ से है, ये बंगाल से है, ठीक है। तो ये याद रखना कुलधर जो ग्रुप है वो, अ, इससे, अ, किसी भी उससे नहीं करता है और ये सारी चीज़ें जो है मेनली कुलधर ग्रुप से ही रिलेटेड है, ठीक है। पेंटिंग्स में कुछ इतना ही याद रखो और फिर पेंटिंग्स का चैप्टर खोलो और उसमें से सारी चीज़ें पढ़ो, या फिर जितनी इसमें पेंटिंग्स के बारे में आया केवल अभी उतना पढ़ लो। जब सारी टेस्ट सीरीज खत्म हो जाए तो अपनी बुक उठाना आर्ट एंड कल्चर की सारी चीज़ें एक बार से पढ़ लेना, ठीक है। कुछ कुछ चीज़ें बचेंगी वो आपको इसमें याद हो जाएंगी, दो तीन बार अगर ये लेक्चर देखोगे तो आपको सारी चीज़ें याद ही हो जाएंगी, ठीक है। जितनी इसमें होएंगी उतनी, ठीक है। ये नहीं बोल रही कि मैं सारी बुक ही आपको यहीं याद हो जाएगी, ठीक है। तो 66 आ जाते हैं 67 पे। M B tag, M B tag recently किस न्यूज़ में जो देखा गया है वो क्या है, ठीक है। तो एम बी टैग क्या है, ठीक है। एम बी टैग क्या है, एम बी टैग है इंडिया का first indigenous temperature data logger for cold chain management, ठीक है। ये आप जी एस थ्री के क्वेश्चंस में भी यूज कर सकते हो कि एम बी टैग एक ऐसा, अ, आईओटी डिवाइस बनाया है किसने, आईआईटी रोपड़ ने पंजाब में, कि जो रियल टाइम एम्बिएंट टेम्परेचर को, अ, चेक करता है, जैसे कि ड्यूरिंग ट्रांसपोर्टेशन की जो पेरिशेबल आइटम्स है वो ख़राब ना हो जाए, वैक्सीन वगैरह हैं, बॉडी टेम्परेचर को, बॉडी ऑर्गन्स और ब्लड वगैरह को भी इवन ये मेज़र कर सकता है, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक प्रोजेक्ट है अवध, उस प्रोजेक्ट के अंडर इसको बनाया गया है, ठीक है। और अवध की फुल फॉर्म क्या है, agriculture water and technology development hub, and technology development hub, ठीक है। मैं बोल रही हूँ, लिख नहीं रही हूँ पूरा। Agriculture and water technological development hub, ठीक है। ये है, इस प्रोजेक्ट के अंडर ये बनाया जा रहा है और इसमें एक स्टार्टअप चल रहा है, उसका नाम है स्क्रैच नेस्ट। स्क्रैच नेस्ट एक, अ, प्रोजेक्ट का नाम है, स्टार्टअप का नाम है, उसके अंडर ये बन रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, एम बी टैग क्या है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 68 पे। क्या बोलता है क्वेश्चन नंबर 68, by the twelfth century AD, twelfth century AD तक बुद्धिज्म, अ, प्रैक्टिकली इंडिया से एक्सटिंक्ट हो गया था, ऐसे उसके रीजन क्या थे उसके डिक्लाइन के पीछे, ठीक है, क्यों बुद्धिज्म एक्सटिंक्ट हो गया था? सबसे पहले it embrace the way of Brahmanism against which is fought in the beginning. बिल्कुल पहली चीज़ उन्होंने ब्राह्मणिज्म के जो तरीके थे उन्हीं को अपना लिया था और वो आया था उसी के अगेंस्ट, ठीक है, वो ये था पहला रीजन डिक्लाइन का। सेकंड है monks gave up the Pali language and adopted Sanskrit, ये भी स्टेटमेंट सही है। और थर्ड है the enormous wealth of monasteries with women living in them led to degeneration, तो ये भी स्टेटमेंट क्या है, बिल्कुल सही है। तो इसकी जो आ, हमारी तीनों ही स्टेटमेंट है वो सही है, तो आंसर हो जाता है डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 69 पे, हड़प्पन सील्स के बारे में हमें बताना है। The Harappan seals were mostly made of steatite. जो हड़प्पन सी, सील्स थी वो मेनली किसकी बनी हुई थी? स्टेटाइट की बनती थी, बिल्कुल। The most frequent animal used on seals were one horn bull, buffalo, tiger, rhino. ये आपने पढ़ा होगा, अगर आपने इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा है तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। थर्ड है every seal is engraved in a pictographic script, बिल्कुल कुछ ना कुछ उस पर छपा हुआ होता था। तीनों ही स्टेटमेंट सही है, तो आंसर क्या आ जाता है हमारा ए, ठीक है, आंसर क्या आ जाता है हमारा ए। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 70 पे, हमें बताना है सूफी ट्रेडिशन के बारे में। सबसे पहले है जियारत, मुरीद और खानका, ये किस किस के लिए टर्म यूज होती हैं, ठीक है। तो अभी देखो सबसे पहले है जियारत, ठीक है, सबसे पहले है हमारी जियारत। जियारत होती है pilgrimage to tomb shrine of master, ये बिल्कुल सही है। सेकंड है मुरीद, मुरीद डिसिपल को बोलते हैं, और खानका कम्युनिटी हॉस्पाइस को बोलते हैं। तीनों ही स्टेटमेंट इसमें सही दे रखी है, तो आंसर क्या हो गया हमारा बी, ठीक है, आंसर क्या हो गया हमारा बी, ठीक है। और इन्हीं में हम टीचर को क्या बोलते हैं, सूफी ट्रेडिशन में टीचर या मास्टर को क्या बोलते हैं, उसमें टीचर और मास्टर को बोलते हैं शेख या फिर पीर या फिर मुर्शिद, ठीक है, मुर्शिद, मुर्शिद बोलते हैं उसको, ठीक है, ये बोलते हैं हम टीचर को। टॉम श्राइन, टॉम को क्या बोलते हैं, टॉम श्राइन को क्या बोलते हैं, दरगाह। किसी भी सक्सेसर को क्या बोलते हैं, खलीफा, खिलाफत मूवमेंट्स याद आया ना, खलीफा। तो ये खलीफा, दरगाह, पीर, खानका, मुरीद, जियारत, ये सारी चीज़ याद रख लेना, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा बी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 71 पे, विजयनगर अंपायर के बारे में बताना है, टर्मिनोलॉजी वर्सेस मीनिंग, कि विजयनगर अंपायर में कौन कौन सी चीज़ें जो थी यूज होती थी। सबसे पहले है खुदी राई चेती, खुदी राई चेती हॉर्स मर्चेंट को बोलते थे, बिल्कुल। अमर नयाकाज, military commanders who were given territories to govern, ये भी बिल्कुल उन्हीं को बोलते थे। और थर्ड है राय, राय किसको बोलते थे, विजयनगर अंपायर में जो टाइटल अडॉप्ट किया जाता था रूलर्स के द्वारा। तो तीनों ही स्टेटमेंट इसमें भी सही है, तो आंसर क्या आ गया हमारा बी, ठीक है। तो ये देखो जो ये टर्म्स है ना, ये याद कर लो, इन टर्म्स में बताने लायक कुछ नहीं है, बस रटने लायक है, ठीक है। तो जो टर्म्स आ रही हैं उनको याद कर लेना। अब मेडिवल History में जो टर्म कॉर्निश है उसका मतलब क्या है, टर्म कॉर्निश का मतलब क्या है, सेरिमोनियल सैल्यूटेशन को बोलते हैं कोर्निश, ठीक है। इसमें क्या था, इसमें पाम को अपने आ, मतलब वही है, झुकने को बोलते थे, सिर को आपको झुकाना है और हाथों को मतलब हथेलियों को कुछ ऐसे रखना है, उसको बोलते थे सेरिमोनियल सैल्यूटेशन कॉर्निश, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 72। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 73 पे। वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट कौन सी थी? वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट कौन निकालता है? वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट कौन निकालता है? तो वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट आपको पता होगा, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ माइग्रेशन, ठीक है, ये निकालती है। कब ये एस्टेब्लिश की गई थी? 1951 में एस्टेब्लिश की गई थी। इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है माइग्रेशन के फील्ड में और यूएन सिस्टम का भी पार्ट है, ठीक है। तो वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट को कौन निकालता है? इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 74 पे। मैथमेटिक्स और एस्ट्रोनॉमी के फील्ड में हमें एंशिएंट इंडियंस के कंट्रीब्यूशन के बारे में हमें बताना है, ठीक है। सबसे पहले adoption of Indian numeral system by Arabs, ठीक है, Indian numeral system by Arabs, बिल्कुल। First use of decimal system by Indians, ये भी इन्होंने किया है इंडियंस ने। और थर्ड है discovery of cause of solar and lunar eclipse, ये भी इंडियंस ने ही बताया। तो तीनों ही चीज़ें इंडियंस ने बताई हैं, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाता है? डी, ठीक है। आंसर हमारा इसका क्या हो जाता है? डी। ये सारी ही स्टेटमेंट एंशिएंट मैथमेटिशियन और एस्ट्रोलॉजर्स के बारे में हमारी करेक्ट है। अब ये देखो, दहशाला, बटाई और नसाक। अगर आपने मिडिवल History के क्वेश्चन देखे ना तो ये आप क्वेश्चन गलत कर ही नहीं सकते। दहशाला मैंने बताया था अकबर के टाइम पे, ठीक है, जब मैं अकबर करा रही थी वहाँ पे उन्होंने लैंड को मेजर करने के लिए एक इनके डिपार्टमेंट में टोडरमल जी होते थे। टोडरमल ने एक न्यू सिस्टम का इन्वेंशन किया था जिसको बोलते थे दहशाला सिस्टम, ठीक है। उसमें मेनली लैंड को क्या किया जाता था, रिवेन्यू को मेजर किया जाता था उसके हिसाब से देख के, ठीक है। तो आंसर क्या आ गया इसका? Land revenue system during Akbar reign को बोलते थे दहशाला, ठीक है। बटाई या फिर नसाक, ये तीनों ही टर्म्स तभी यूज होती थी, ठीक है। बटाई को घाला बख्शी भी बोला जाता था। बटाई को और क्या नाम से जाना जाता है? घल, घाला बख्शी, ठीक है, घाला बख्शी। चेहरा और दाग सिस्टम, ये भी आपने सुना होंगे। चेहरा और दाग सिस्टम किसने शुरू किया था? चेहरा और दाग सिस्टम जैसे ब्रांडिंग ऑफ हॉर्सेस, ये किसने शुरू किया था? अलाउद्दीन ने, अलाउद्दीन खिलजी ने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 75 हो जाता है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 76 पे।
Which of the following places were uh, sites where major rock edicts of Ashokan were found? Major rock edicts के बारे में बताना है, कहाँ कहाँ पे मिले थे, ठीक है। मेजर रॉक एडिक्ट, तो याद रखना जो ये मेरठ है ना, मेरठ, यहाँ पे मेजर रॉक एडिक्ट नहीं था, ठीक है, यहाँ पे पिलर थे, ठीक है। मेरठ में से क्या मिला, पिलर, मेरठ में पिलर मिला है, तो यहाँ पे रॉक एडिक्ट नहीं था, ठीक है, यहाँ पे रॉक एडिक्ट नहीं था मेरठ में। तो ये फोर्थ स्टेटमेंट कट हो गई हमारे, पहले तीनों ही जगह पे मेजर रॉक एडिक्ट मिले हुए हैं, कांधार, मानशेरा और कलसी, तीनों ही जगह पे क्या मिले हुए हैं हमारे, मेजर रॉक्स मिले हुए हैं, अ, अशोक, अ, इसके, किसके, अशोका के, ठीक है। और मेरठ से जो पिलर है, ये जो मेरे, पहले तो ये मेरठ में ही था पिलर, लेकिन बाद में इसको शिफ्ट कर दिया गया कहाँ पे, दिल्ली में। और दिल्ली में इसको किसने शिफ्ट किया, फिरोज शाह तुगलक ने। किसने, फिरोज शाह तुगलक ने इसको शिफ्ट किया, कहाँ पे, दिल्ली में इसको शिफ्ट किया, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। और अब देखो ये जो देखो इससे पहले वाले क्वेश्चन में देखो मैं कुछ बताना इसमें भूल गई थी। देखो form of headgear used by Mughal emperor, जो हेडगियर का यूज करते थे ना वो थे सराप्पा, क्या बोलते थे उसको, सराप्पा बोलते थे, ठीक है। बिल्डिंग प्लान ऑफ आर्किटेक्ट इसको बोलते थे, अ, अ, मीमार्स, क्या बोलते थे इसको, मीमार्स बोलते थे, मीमार्स, ठीक है। और जो ये रोब ऑफ ऑनर होता था ये अवार्ड देते थे मुगल एम्परर, ठीक है। ये होता था खिलात, इसको बोलते थे खिलात, क्या बोलते थे इसको, खिलात बोलते थे, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना। रोब ऑफ ऑनर एक टाइप का अवार्ड होता था, उसको बोलते थे खिलात। बिल्डिंग प्लान ऑफ आर्किटेक्ट क्या बोलते थे, मीमार्स। और हेडगियर जो, अ, मुगल एम्परर यूज करते थे उसको बोलते थे शरापा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता चल गई और कॉर्निश आपको पता ही चल गया क्या होता था। तो क्वेश्चन नंबर 76 हमारा हो जाता है कंप्लीट। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 77 पे। वेस्टर्न गंगा रूलर्स के बारे में हमें बताना है, ठीक है। वेस्टर्न गंगा रूलर्स के बारे में हमें बताना है। सबसे पहले है दे वर कॉन्टेम्प्ररी ऑफ सतवाहनास, ठीक है, दे वर कॉन्टेम्प्ररी ऑफ सतवाहनास। तो जो सतवाहनास थे, मौर्या, जब मौर्यस का फाल हुआ और तो मैंने बताया थे दो किंगडम्स में इमर्ज हुए थे, एक टाइप मतलब नॉर्थ में थे कुषान्स और साउथ में थे सतवाहनास। तो ये, अ, जो सतवाहनास थे ये सेकंड सेंचुरी बीसी से और सेकंड सेंचुरी एडी तक मतलब ये रहते थे, ठीक है। मेनली जो सतवाहनास थे ये तब से तब तक रहते थे, ठीक है। और यो जो वेस्टर्न गंगा डायनेस्टी है ये कब बनी, ये 340 एडी में ही ये बनी है, <clears throat> ठीक है। इनका एग्जिस्टेंस ही तभी आया है। तो इसका मतलब सतवाहनास तो वेस्टर्न गंगा रूलर्स के कंटेम्प्रेरी थे ही नहीं, ये तो बहुत बाद में आए हैं। तो फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग हो जाती है और फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग होती है डायरेक्ट हमारा आंसर आ जाता है क्या, बी, ठीक है। तो इसलिए हमें सीक्वेंस याद रखनी बहुत जरूरी है कि कौन से जो एम्परर्स हैं वो कब आए हैं, ठीक है। इसका मतलब ये साउदर्न इंडिया में रूल करते थे कौन, वेस्टर्न गंगा रूलर्स, बिल्कुल सही है, साउदर्न कर्नाटका में। और थर्ड है they made land grant mostly to Jains, और इन्होंने मेनली जैन्स को लैंड ग्रांट्स दिए हैं, ये भी हमारी सही है स्टेटमेंट, ठीक है। <clears throat> अब देखो वेस्टर्न गंगा रूलर्स के बारे में हम कुछ चीज़ें देख लेते हैं। सबसे पहले देखो वेस्टर्न गंगा रूलर्स, ठीक है, इसको ध्यान रख लेना, ये मैंने लिखा है वेस्टर्न गंगा रूलर्स। सबसे पहले 340 एडी में क्या हुए, ये मतलब अमर हुए मेनली, केम इनटू बीइंग, ठीक है। और कहाँ कब तक इन्होंने राज किया, 1025 एडी तक इन्होंने राज किया, ठीक है। उसके बाद इम्पोर्टेंट कंटेम्प्रेरी कौन थे इनके, इनके मेनली थे पल्लवाज। कौन थे इनके मेन कंटेम्प्रेरी? पल्लवाज इनके मेन कंटेम्प्रेरी थे। साउदर्न कर्नाटका में ये रूल करते थे, ठीक है, साउदर्न कर्नाटका के में ये रूल करते थे। और इनके जो मान लो ये वाला ईस्ट पोर्शन है, ईस्ट में इनके थे पल्लवास, और इनके जो वेस्ट में रूल करते थे वो कौन करते थे? कदम्बास, कदम्बास, ठीक है। वेस्ट में इनके कदम्बास रूल करते थे और ईस्ट में इनके पल्लवास रूल करते थे। इनको वेस्टर्न गंगा डायनेस्टी क्यों बोला जाता है? क्योंकि ईस्ट में एक और गंगा डायनेस्टी यूज कर होती थी, उसको बोलते थे ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी, इसलिए इनको वेस्टर्न बोला जाता है, ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी, ठीक है। वो ईस्ट में रूल करती थी। मेनली फिफ्थ सेंचुरी के बाद उन्होंने रूल किया है कलिंगा के आसपास, ठीक है, तो इसलिए इनको इनको वेस्टर्न गंगा रूलर्स बोला जाता है, ठीक है। अर्लीएस्ट इनकी कैपिटल क्या थी? अर्लीएस्ट इनकी कैपिटल थी कोलार। क्या थी? कोलार। मेनली जैन्स को लैंड ग्रांट्स देते थे, ठीक है। और एक चीज ध्यान रखना, जो ये कदम्बास थे इन्होंने भी मेनली जैन्स को लैंड ग्रांट्स दिए थे, लेकिन हाँ इन्होंने भी मेनली, लेकिन इनका मेन ध्यान किस पे था? मेनली ये ब्राह्मण्स को मेन ज्यादा लैंड दान करते थे। कौन? कदम्बास, ठीक है। उसके बाद अगर लैंड ग्रांट की बात करें तो जो पलवास थे ये मेनली किसको करते थे? ये तो मेनली किसको करते थे? ब्राह्मण्स को ही लैंड दान करते थे। ये मेनली ब्राह्मण को करते थे, ये जैन्स को भी करते थे, लेकिन मेन इनका फोकस किस पे था? ब्राह्मण्स पे था। लेकिन जो ये पल्लवास थे ये मेनली इन्होंने लैंड ग्रांट किसको किया है? इन्होंने mainly land grant, sorry Pallavas नहीं, ये वेस्टर्न गंगा रूलर्स हैं, इन्होंने मेनली जैन्स को ही लैंड ग्रांट दिए हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्या, मेनली वेस्टर्न गंगा रूलर्स के बारे में कुछ कुछ चीजें। अब हम किसके बारे में कर रहे थे? सतवाहनाज के बारे में कर रहे थे, ठीक है। सतवाहनाज जो थे, इनके जो फाउंडर थे वो कौन थे? शिमुख। शिमुख इनके एक मतलब जो फाउंडर थे, शिमुख को इनका फाउंडर माना जाता है, ठीक है। इनकी पहली कैपिटल थी, फर्स्ट कैपिटल इनकी जो थी वो थी धरानीकोटा। धरानीकोटा इनकी पहली कैपिटल थी। सेकंड इनकी कैपिटल माना जाता है किसको? प्रतिष्ठाना, प्रतिष्ठाना। ये कहाँ पे है? ये जगह आंध्रा में है, ठीक है। इनकी मेनली कैपिटल मानी जाती थी। सेकंड कैपिटल जो थी इनकी ये थी, ठीक है, प्रतिष्ठाना। और इनको आंध्रा डायनेस्टी के नाम से भी जाता, जाना जाता है। किसके नाम से? इनको आंध्रा डायनेस्टी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये उनके कॉन्टेम्प्रेरी नहीं थे। तो हमने कुछ कुछ चीजें देख ली वेस्टर्न गंगा रूलर्स और इनके बारे में।
तो second and third statement correct है और फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो 77 क्वेश्चन हमारा हो जाता है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 79 पे। पोस्ट मौर्यन पीरियड के में बताना है which of the following strategies were used in post Mauryan period to increase the agriculture production. Agriculture production को इंक्रीज करने के लिए पोस्ट मौर्यन पीरियड में कौन कौन सी स्ट्रेटजीज यूज की जाती थी, ठीक है। पोस्ट मौर्यन पीरियड की बात चल रही है, एक चीज ध्यान रखना, ठीक है। तो सबसे पहले है शिफ्ट टू प्लो एग्रीकल्चर, वहां पे प्लो एग्रीकल्चर में शिफ्ट हो गया था बिल्कुल। सेकंड है इंट्रोडक्शन ऑफ पैडी ट्रांसप्लांटेशन और use of irrigation through wells and tanks. तीनों ही स्टेटमेंट ठीक है, तीनों ही के कारण जो थी वो उस टाइम पे एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ा था पोस्ट मौर्यन पीरियड में, तो तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं, तो आंसर हो जाता है डी, ठीक है। इसमें तो एक्स्ट्रा कुछ बताने लायक है नहीं। आ जाते हैं 79 पे। With reference to Guru Nanak, सारे गुरुओं के बारे में एंशियंट History के या फिर पता नहीं मेडिवल के में जो क्वेश्चन हुए हैं वो सब मैंने इसमें करवा दिए हैं, ठीक है। तो एक बार आप previous year question जो टू लेक्चर्स में मैंने कंप्लीट करवाए हैं वो जाके देख लेना मेडिवल History के, ठीक है। तो गुरु नानक के बारे में हमें बताना है। फर्स्ट है ही advocated a form of nirgun bhakti, इन्होंने एक निर्गु-, निर्गुण भक्ति को इन्होंने, अ, एडवोकेट किया बिल्कुल। He rejected the ritualistic practices both Hindus and Muslim, बिल्कुल दोनों ही जो, अ, रिलीजन्स में रिचुअलिस्टिक प्रैक्टिस थी उन्होंने इनको रिजेक्ट किया था। थर्ड he was contemporary of Babur and Ibrahim Lodi, Babur और इब्राहिम लोदी के क्या थे, ये कंटेम्प्रेरी थे। ये मेनली जो थे ना बहुतों के, अ, कंटेम्प्रेरी थे। देखो बहुतों के कंटेम्प्रेरी थे मतलब जैसे कि बहलोल लोदी, ठीक है, सिकंदर लोदी, उसके बाद इब्राहिम लोदी, उसके बाद बाबर, उसके बाद हुमायूं, इन सब के कंटेम्प्रेरी थे ये, ठीक है। याद रखना तीन लोधी और बाबर और हुमायूं तीनों के, पांचों के ये कंटेम्प्रेरी थे, तो इन चीजों को ध्यान रखना जो गुरु नानक जी थे। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, तो जो आंसर हो जाता है वो हो जाता है हमारा बी, ठीक है, आंसर हो जाता है हमारा बी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 80 पे। टेक्स्ट और ऑथर के बारे में बताना है, टेक्स्ट और ऑथर। अब देखो मेघदूत, मेघदूत किसने लिखी है बताओ? मेघदूत अगर ये भी नहीं पता है ना फिर एक काम करो चुल्लू भर पानी लो डूब जाओ कहीं पे, ठीक है। मेघदूत किसने लिखी है? कालिदास ने लिखी है, ठीक है, सबसे फेमस 50 बार आती है ये। अभिज्ञान शकुंतलम किसने लिखी है? ये भी कालिदास जी ने लिखी है। अमरकोश किसने लिखी है? अमरकोश किसने लिखी है? अमर सिन्हा ने लिखी है। इसका मतलब सेकंड स्टेटमेंट और थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है और फर्स्ट स्टेटमेंट जो है वो हमारी रॉन्ग है, ठीक है। तो अब देखो मेघदूत कालिदास ने लिख दी और ये इन्होंने लिख दी, ठीक है। तो ये दो, ये जो जितने भी थे ये किस किन के टाइम पे थे? ये किन के टाइम थे? गुप्तास के टाइम पे थे। तो देखो गुप्तास के टाइम पे बहुत सारे ऑथर्स हुए हैं, इसलिए उस टाइम को क्या बोला जाता है? गोल्डन एज भी उस टाइम को बोला जाता है, ठीक है। इस टाइम पे क्या थे? बहुत सारे रूलर थे, इसलिए इस टाइम को, अ, गोल्डन एज भी बोला जाता था। देखो बहुत सारे थे, जैसे कि विशाखा दत्त, ठीक है, राइटिंग से थोड़ा सा वो कर लेना। विशाखा दत्त, इन्होंने क्या लिखी है? मुद्रा राक्षस, ठीक है, मुद्रा राक्षस इन्होंने लिखी है। और इसने क्या लिखी है इन्होंने? देवी चंद्रगुप्तम, ठीक है, ये इन्होंने दो बुक्स लिखी हुई है विशाखा दत्त ने, ठीक है। एक मृच्छकटिकम किसने लिखी है? शूद्रक ने, मृच्छकटिकम, ठीक है, शूद्रक ने लिखी है। उसके बाद एक दांडिन, दांडिन ने क्या लिखा है? काव्य दर्शन, काव्य दर्शन लिखा है एक तो दांडिन ने, और क्या लिखा है इन्होंने? एक और लिखी है दश कुमार चरिता, ठीक है, ये इन्होंने बुक एक लिखी हुई है। उसके बाद एक थे भावाभूति, भावाभूति, भावाभूति ने क्या लिखा है? उत्तरा रामचरिता, उत्तर रामचरिता, ठीक है, उत्तर रामचरिता। और इन्होंने क्या लिखा है? एक इसने लिखा है मलाती माधव, मलाती माधव, ठीक है, एक राम के बारे में लिखा है और एक कृष्ण के बारे में, ऐसा कुछ याद कर सकते हो भावभूति ने, ठीक है। दांडिन ने ये दो लिखी हुई है, शूद्रक ने मृच्छकटिकम, विशाखा दत्त ने मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्तम। इसके अलावा विष्णु, इसके अलावा विष्णु शर्मा, ठीक है, विष्णु शर्मा ने भी एक लिखी हुई है क्या? पंचतंत्र, पंचतंत्र, ठीक है, जो मैं बोल रही हूँ वो लिख लेना, ठीक है, इतनी मेरी अच्छी राइटिंग में मैं बहुत टाइम लग जाएगा लिखने में। फिर है बाणभट्ट, बाणभट्ट ने क्या लिखी हुई है? हर्षचरिता, ये बुक्स के नाम बता रही हूँ मैं मेनली, ठीक है, हर्षचरिता। फिर चंद्रा, चंद्रा ने एक बुक लिखी हुई है जिसका नाम है प्रकृता लक्षणा, प्रकृता लक्षणा, ठीक है। उसके बाद हम बात करें वराउची, वराउची ने कौन सी बुक लिखी हुई है? इन्होंने लिखी हुई है प्राकृता परुकाशा, प्राकृता परुकाशा, जो भी है, ठीक है। उसके बाद ये सारी किताबें इन्होंने, इन सारे राइटर्स ने लिखी हुई हैं, ठीक है। तो ये मेन राइटर्स और बुक्स के नाम याद रख लेना। तो ये हो गया हमारा आंसर बी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 81 पे। पुराना रूरू, पुराना रूरू ये तमिल संगम एज में क्या है ये? तो तमिल में संगम एज में मेनली क्या बना था? पोएम्स के कलेक्शन हुए थे, तो ये ये क्या होगा? कलेक्शन ऑफ पोएम्स ही होगा, ठीक है। थोड़ा कॉमन सेंस भी लगाने लेना पेपर में, पता चले बिल्कुल ही ज्ञान के उस पर बैठे हो, ठीक है, तुक्का भी मार देना। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 82 पे। बिटकॉइन, बिटकॉइन के बारे में बताना है।
Bitcoin is the world's largest crypto currency by market value. Market value में सबसे बड़ी जो क्रिप्टो करेंसी है वो कौन सी है? ये है बिटकॉइन, बिल्कुल ये स्टेटमेंट सही है। सेकंड है USA is the first country to approve bitcoin as legal tender. अगर ये आप गलती करोगे ना क्वेश्चन, इसका मतलब है ना अपने मुंह पे ना चार थप्पड़ अभी मारो बैठ के, ठीक है, क्योंकि यूएसए ने नहीं, अभी एक कंट्री आया था एल साल्वाडोर जिन्होंने, जिसने इसको अभी लीगल किया है, अप्रूव किया है, तो यूएसए नहीं है वो, और ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, तो आंसर आ गया ए। ठीक है, कुछ क्वेश्चंस आपके गलत नहीं होने चाहिए। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 83 पे। बैटल ऑफ तरेन के बारे में हमें बताना है, बैटल ऑफ तरेन के बारे में, ठीक है। सबसे पहले it was fought between Muhammad Ghori and confederacy under Prithviraj Chauhan. ये मेनली मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में लड़ा गया था, बिल्कुल सही है। It led to establishment of Turkish rule in India. ये स्टेटमेंट भी सही है कि इससे क्या हुआ, टर्किश रूल इंडिया में एस्टेब्लिश हो गया। दोनों ही स्टेटमेंट सही है, आंसर आ गया हमारा सी। ठीक है, और पृथ्वीराज इसमें बुरी तरह से हारे थे और फर्स्ट मुस्लिम किंगडम यहाँ पे एस्टेब्लिश हुआ था। और उसके बाद क्या हुआ था, <clears throat> मोहम्मद गोरी फिर अपने जो स्लेव था उसको, या फिर जो गवर्नर था मान सकते हो, उसको यहाँ पे रख के गए थे कुतुबुद्दीन ऐबक को। तो स्लेव डायनेस्टी का यहाँ पे रूल शुरू हुआ था। ठीक है, किसको, कुतुबुद्दीन ऐबक यहाँ पे रहे थे और फिर यहाँ से क्या हुआ था, स्लेव डायनेस्टी का स्टार्ट हुई थी। ठीक है, बैटल ऑफ तराइन से। तो इस चीज़ को याद रखना। आंसर आ जाता है सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 84 से। किंग मेकर्स, किंग मेकर्स किनको बोला जाता है, किन किंग, किंग ने मेकर्स के केवल नाम पूछ रहे हैं, तो हुसैन खान और अब्दुल्ला खान। कौन थे? हुसैन खान और अब्दुल्ला खान, यही थे किंग मेकर्स, दो भाई थे ये, जो मेनली औरंगजेब के मरने के बाद ये ज़्यादा इन्फ्लुएंस में आए थे और जिसको चाह रहे थे उसी को राजा बनवा रहे थे, जो इनकी बात नहीं मार रहा, मान रहा था उसको मरवा दे रहे थे। ये थे कौन? सैयद ब्रदर्स। ठीक है, इनको बोले, बोला जाता है। और बस यही था। और मेनली एक ब्रदर को 1720 में मरे, कैसे एक ब्रदर को 1720 में हैदर खान ने मार दिया, ठीक है, हैदर खान ने इनको मार दिया, और एक को 1722 में पॉइजन दे दिया और 1722 में दूसरे भाई को मार दिया। तो ऐसे इनकी डेथ हो गई। जैसे ये दूसरों को मरवाते थे, किसी ने इनको भी मार दिया, तो आंसर आ गया डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 85 पे। दी मोरक्कन ट्रैवलर, एक ही सबसे फेमस मोरक्कन ट्रैवलर है जो हम बार बार पढ़ते हैं और उसका नाम है इब्न बतूता। ठीक है, मेनली यही आता है और उन उसने रिहला बुक भी लिखी हुई है, तो देख लेते हैं। Moroccan traveller was born in Tangier and travelled in India to fourteen century. Fourteen century में ये आए। वहाँ पे सुल्तान कौन थे? मोहम्मद बिन तुगलक, पागल जो राजा जिनको बोला जाता है, ये इन्होंने काजी बना दिया इनको दिल्ली का, और His account is often compared with that, इनके अकाउंट को मार्को पोलो के साथ कंपेयर किया जाता है क्योंकि दोनों ही इन्हें चाइना को भी विजिट किया था और इन्होंने एक बुक भी लिखी लिखी हुई है अरेबिक में जिसको बोलते हैं रिहला। तो ये कौन से थे, ये कौन से थे, ये थे इब्न बतूता, सबसे फेमस हैं ये, ठीक है, सबसे फेमस हैं जो मोरक्को से आए थे, ठीक है। और ये जो अल बरूनी थे <clears throat> ये किसके टाइम पे आए थे, ये मोहम्मद गजनी के टाइम पे आए थे, मोहम्मद गजनी। अब्दुल रज्जाक विजयनगर अंपायर में आए थे, कल ही मैंने बताया था, विजयनगर अंपायर में आए थे। लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, ये क्वेश्चन मैंने करवाया हुआ था, ठीक है। विजयनगर अंपायर में आए थे अब्दुल रज्जाक, ठीक है। और निकोलो कोंटी <clears throat> ये भी किस में आए थे, ये भी विजयनगर अंपायर में आए थे, ठीक है, ये भी विजयनगर अंपायर में आए थे। क्वेश्चन नंबर 85 हो जाता है, क्वेश्चन नंबर आ जाते हैं 86 में। Which of the above mentioned musical instrument are classified as percussion instrument? Percussion instrument किसको बोला जाता है? पता है तो पता है, नहीं पता है तो नहीं पता है। परकशन इंस्ट्रूमेंट मतलब जो जिनको जिनमें से साउंड प्रोड्यूस करने के लिए उनको स्ट्रक करना जरूरी है, उन पे मारना जरूरी है, ठीक है। जैसे चिमटा हो गया, किरला हो गया, खड़ताल हो गया, मंजीरा हो गया, ये सारी चीजें, ठीक है। देखो बीन और वीणा, इन इनको बजाना नहीं पड़ता, ठीक है, इनमें तो फूक मारनी पड़ती है, थप्पड़ थोड़ी ना मारने पड़ते हैं इन पे, ठीक है। तो वैसे कोई बजाने, बीन और वीणा रीड विंड इंस्ट्रूमेंट, मतलब इसमें से हवा पास करनी पड़ती है, तो ये वाले परकशन इंस्ट्रूमेंट नहीं है, तो फोर्थ और फिफ्थ नहीं है, तो हमारा डायरेक्ट आंसर बच गया जो परकशन इंस्ट्रूमेंट है जिनको बजाया जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 86 हो गया, आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 87 पे। क्वेश्चन नंबर 87 क्या बोलता है, he established authority in north west India. इन्होंने जो है नॉर्थ वेस्ट इंडिया में अपनी अथॉरिटी एस्टेब्लिश की और बंगाल में, ठीक है। और इन्होंने विक्रमादित्य का टाइटल भी ले लिया, एक ही थे जिनका नाम विक्रमादित्य था, ठीक है। आप डायरेक्ट भी लगा सकते हो, लेकिन आपको तो आदत हो गई होगी काफ़ी ज़्यादा वो करने की, तो देख लेते। तो मेन तो नाम था उनका चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, ठीक है। His court was adorned by numerous scholars, वहाँ पे बहुत सारे स्कॉलर्स थे, मैं बता भी चुकी हूँ, नाइन स्कॉलर्स थे, ठीक है। नाइन जेम्स, कालिदास भी थे उनमें से एक। फाहिन जो चाइनीज पिलग्रिम थे वो विजिट किए थे इनके टाइम पे, तो कौन थे, चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। विक्रमादित्य भी इनको नाम से बोला जाता था। और ये सारे के बारे में मैं बता चुकी हूँ पहले चैप्टर में, ठीक है। नहीं देखा है तो जाके पहले फर्स्ट चैप्टर देखो, उसके बाद देखो, मतलब फर्स्ट लेक्चर देखो, उसके बाद आओ इस पे। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 88 पे। Which of the following Mughal emperors was responsible for establishing an entire department of painting? Painting का एंटायर डिपार्टमेंट किसने बनाया था? तो सेपरेट डिपार्टमेंट जो पेंटिंग का बनाया था वो किसने बनाया था? अकबर ने बनाया था, ठीक है। लेकिन जेनिथ पे जो पेंटिंग्स वो कहाँ पे पहुंची थी? जहांगीर के टाइम पे, ठीक है। पोर्ट्रेट पेंटिंग वहाँ पे बनने लगी थी, ठीक है। और एक चीज ध्यान रखना, हुमायूं के टाइम पे भी दो आर्टिस्ट, दो पर्शियन आर्टिस्ट थे सबसे फेमस आर्टिस्ट जो हुमायूं के टाइम पे रहते थे। एक था मीर सैयद अली, एक थे मीर सैयद अली, ठीक है, और एक थे अ, अब्द अल समाद, ठीक है, एक थे अब्द अल समाद, ठीक है। दो फेमस पर्शियन पेंटर्स थे, कहाँ के थे? पर्शियन थे, याद रखना, ठीक है। पर्शियन पेंटर्स थे जो हुमायूं के टाइम पे रहते थे। अकबर ने तो सेपरेट डिपार्टमेंट शुरू किया था, और यहाँ पे जो फेमस, अ, वो रहते थे ना, उम, क्या बोलते हैं उनको, सबसे फेमस जो यहाँ पे आर्टिस्ट रहते थे, एक तो था, एक, एक का नाम था दसवंत, एक का नाम था दसवंत और दूसरे का नाम था बासवान, ठीक है। एक का नाम था दसवंत, एक का नाम था बासवान, ठीक है। और जहांगीर, जहांगीर मैंने बता दिया, पेंटिंग यहाँ पे क्लाइमेक्स में पहुंच गई थी। और अकबर के टाइम पे और एक फेमस चीज़ हुई थी यहाँ पे, हमजानामा रजमनामा यहीं पे लिखी गई थी। अकबर के टाइम पे क्या थी, अ, हमजानामा, अ, रजमनामा इन्हीं के टाइम पे लिखी थी। और हुमायूं नामा भी शायद इन्हीं के टाइम पे लिखी गई थी, ठीक है। और जहांगीर, जहांगीर बता दिया क्लाइमेक्स पे इन्हीं के टाइम पे पहुंचा था। और शाहजहाँ, शाहजहाँ के टाइम पे तो बहुत सारे आर्टिस्ट थे, चीफ आर्किटेक्ट इस टाइम पे अगर बात आने लग जाए तो बहुत सारे थे, जैसे कि सबसे पहले मोहम्मद फरीकुल्ला खां, मोहम्मद फरीकुल्ला खां, ठीक है, मीर हसीम, मीर हसीम, उसके बाद, अ, मोहम्मद नदीर, मोहम्मद नदीर, बिचतीर, चितरमन, चितरमन, ठीक है। उसके बाद अनुप चतार, अनूप चतार, जो भी ऐसे ऐसे नाम है ना, ये सारे मनोहर टाइप का एक नाम है था मनोहर, ये सारे टाइप के जो थे ना ये आर्टिस्ट ये शाहजहाँ के टाइम पे थे, क्लाई-, इनके जहांगीर के टाइम पे क्लाइमैक्स पे पहुंच गया था। अकबर के टाइम पे दो फेमस थे, हुमायूं के टाइम पे दो फेमस थे, सबके नाम मैंने लिखवा दिए। और औरंगजेब के टाइम पे तो पेंटिंग डिक्लाइन ही कर गई थी, वो उनको तो केवल अपना रिलीजन को बढ़ाने से मतलब था, ठीक है। तो, उम, ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 89 पे, कोडियट्टम के बारे में बताना है, ठीक है, कोडियट्टम के बारे में बताना है। सबसे पहले से बोल रहा है it is sole based on Tamil theatre tradition, Tamil theatre tradition पे ये बेस है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि ये मेनली केरला से बिलोंग करती है ये थिएटर परफॉर्मेंस, और मेनली क्या है, ये संस्कृत ड्रामा है। क्या है? संस्कृत ड्रामा है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट हो गई हमारी रॉन्ग। सेकंड है unique feature of this theatre form is its, is its emphasis on hand gestures and eye movements during dance. ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, तो सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट हो जाती है, फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग हो जाती है, ठीक है। तो इसमें तो हमें, मैं बार बार बोल रही हूँ, पेंटिंग्स हो गई, कोई डांस हो गई, मेनली स्टेट को याद करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, उनको रट लो, ठीक है। जैसे बुक्स में आप ऑथर्स को रटते हो। नवरोज फेस्टिवल काफ़ी ज़्यादा फेमस है और आता भी रहता है, तो, अ, कौन सी वो मिलाते हैं इसको, जोरोएस्ट्रियन मेनली इसको मनाते हैं, ठीक है।
और मेनली इसको यूनेस्को जो intangible cultural heritage of humanity of India में भी इसको लिस्ट किया गया है नवरोज फेस्टिवल को, ठीक है। ऐसे याद रख लो कि यूनेस्को में भी इसको इंक्लूड किया गया है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 91 पे। एंशिएंट इंडियन लैंग्वेज और स्क्रिप्ट के बारे में हमें बताना है। तो सबसे पहले the Kharosthi script was written from right to left. जो, जो खरोष्टी स्क्रिप्ट थी वो right to, right to left लिखी जाती थी, ठीक है। और Brahmi script was deciphered by James Prinsep और Brahmi was the main script till the end of Gupta times. देखो Kharosthi script right to left लिखी जाती थी, बिल्कुल सही है। ब्रह्मी स्क्रिप्ट किसने डेसिफर की थी? जेम्स प्रिंसेप ने। और ब्रह्मी स्क्रिप्ट गुप्ता के टाइम पे सबसे फेमस थी। और जो ब्रह्मी स्क्रिप्ट थी वो कैसे लिखी जाती थी? लेफ्ट टू राइट, ठीक है। तो इन चीज को याद रखना, खरोष्टी कैसे लिखी जाती थी, ब्रह्मी कैसे लिखी जाती थी और किस कौन सी किसके टाइम पे फेमस थी, ठीक है। इस क्वेश्चन में ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप जितना लिखा हुआ वो भी भूल जाओगे अगर मैं बहुत ज़्यादा इसमें बताने लगी, ठीक है। तो आंसर आ गया डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 92 पे। एक चीज़ ध्यान रखो, कुछ कुछ बेसिक चीज़ें आपको याद रखनी बहुत ज़रूरी है, चाहे आप एक्स्ट्रा उसमें से याद मत रखो, लेकिन जो बेसिक है उसको आपको भूलना नहीं है, ठीक है। स्वास्तिक, स्वास्तिक टेक्नोलॉजी क्या, देखो ये क्वेश्चन भी लास्ट ईयर के टेस्ट सीरीज में हमारा हो चुका है। क्या है ये? Disinfection of water using natural oils and plant extract. देख स्वास्तिक क्या होता है? स्वास्तिक साइन होता है जो मेनली किसी भी चीज़ को प्योर बनाने के, प्योर इन द सेंस मतलब पवित्र करने के चीज़ आता है, स्वास्तिक का साइन बना देते हैं, मतलब वो नेगेटिविटीज से दूर हो जाता है। तो वही है डिसइंफेक्शन ऑफ वाटर, वाटर का इसमें डिसइंफेक्शन करना है, ठीक है। तो नॉर्मली आप इसको तुक्के से भी सही कर सकते थे, ठीक है। तो स्वास्तिक, स्वास्तिक टेक्नोलॉजी किसी तो चीज़ के लिए आजकल जो वर्ड्स यूज़ हो रहे हैं ना वो उससे रिलेटेड ही यूज़ हो रहे हैं, ठीक है, किसी भी टेक्नोलॉजी में। तो <clears throat> तो स्वास्तिक, स्वास्तिक टेक्नोलॉजी किससे? Disinfection of water using natural oils and plant extract, ठीक है। ये हो गया हमारा। और मेनली ये किसका इनिशिएटिव है? Department of science and tech का। ये भी क्वेश्चन हमारा आ सकता है, department of science and tech का ये हमारा मेन क्या है, टेक्नोलॉजी है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 93 पे। कैरेक्टरिस्टिक फीचर बताने हैं स्मॉल और लार्ज सिटी के इंडस वैली सिविलाइजेशन में। मतलब स्मॉल और लार्ज सिटी हर एक चीज, हर एक सिटी में वो चीज़ पानी चाहिए, मतलब लगभग सिटी, सिटी, सिटीज़ में। फर्स्ट है well developed drainage system. Drainage system लगभग सब सिटीज़ में था इंडस वैली में, तो ये स्टेटमेंट क्या है, बिल्कुल सही है कि वहाँ पे सब में था, ठीक है। फर्स्ट सेकंड है ग्रे, ग्रिड सेटलमेंट, बिल्कुल ग्रिड सेटलमेंट भी हर एक सिटी में बनी हुई थी, ब्रिक्स का भी यूज था। ग्रेट बाथ, एक चीज देखो, ग्रेट बाथ जो था वो कहाँ पे बना हुआ था?
मोहनजोदाड़ो में मेन आपको ग्रेट बाथ मिलता है, तो ये तो सब सिटीज़ में तो नहीं था, किसी एक ही सिटी में मतलब मेनली हमें दिखने को मिलता है। तो ये स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग हो जाती है कि मतलब ये सब सिटीज़ में नहीं था, किसी फेमस में ही था, तो सब में तो ये ऊपर वाले जो तीन फीचर्स थे यही सब सिटीज़ में हमें देखने को मिलते हैं। <clears throat> ठीक है, इसमें एक चीज़ ध्यान रखना, वर्क देखो question, sorry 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 हो गया सही, पीडीएफ बिल्कुल रोटेट कर गई थी। क्या बता रहे थे हम? उम, हाँ, कॉमनली फाउंड हमें बताना था किसमें हुआ था। तो अब हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर 94 पे। नियोलिथिक एज के बारे में हमें बताना है, ठीक है, नियोलिथिक एज के बारे में। फर्स्ट है the people of this age use tools and implements of polystone. अभी अभी क्या थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया था कि नियोलिथिक एज में पॉलीस्टोन का मेनली यूज किया जाता था। ये स्टेटमेंट क्या है, बिल्कुल सही है, ठीक है, ये स्टेटमेंट सही है। सेकंड है they were the earliest farming community, बिल्कुल मैंने बताया था एग्रीकल्चर वहीं पे स्टार्ट हुई थी। मीजोलिथिक में क्या हुआ था, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल स्टार्ट हुआ था। They domesticated cattle, sheep and goats, yes ये डोमेस्टिकेट भी करते थे और एग्रीकल्चर भी करते थे, तो तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है। तो आंसर क्या हो गया, डी। ठीक है, आंसर क्या हो गया, डी। आ जाते हैं, ये क्वेश्चन मैं पहले ही करा चुकी हूँ, ठीक है, आप आपने अगर अच्छे से पढ़ा है तो आप इस क्वेश्चन को कर दोगे। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 95 पे। हमें कुछ स्टेटमेंट्स के बारे में बताना है, सीईओ वाटर मैंडेट के बारे में बताना है कि सीईओ वाटर मैंडेट क्या है। तो याद रखना ये यूएन ग्लोबल कॉम्पैक्ट, यूएन ग्लोबल कॉम्पैक्ट का एक इनिशिएटिव है, पैसिफिक इंस्टीट्यूट के साथ पार्टनरशिप में है, और <clears throat> कि कि इसमें मेनली क्या है, ये डिमॉन्स्ट्रेट करेगा कमिटमेंट और एफर्ट्स जो कंपनियों ने लिए हैं अपने वाटर और सैनिटेशन एजेंडा को बेटर करने के लिए as a part of their long term sustainable development goals. Long term SDGs के एसडीजीज के जो वाटर एंड सैनिटेशन के जो गोल्स कंपनीज ने लिए हैं उसको डिमॉन्स्ट्रेट करने के लिए ये मेनली बना है सीईओ वाटर मैंडेट। ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना, यूएन ग्लोबल कॉम्पैक्ट और पैसिफिक इंस्टीट्यूट का ये इनिशिएटिव है। ठीक है, अब देखो ये स्टेटमेंट करेक्ट है, इसका मतलब ये और सारे स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। देखो सबसे पहले NTPC limited is the first Indian signatory to this initiative, नहीं, एनटीपीसी ने साइन किया है लेकिन ये पहली नहीं है, इससे पहले हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड, इससे पहले कौन सी है, हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड और Adani ports limited, Adani ports and S E Z limited, ठीक है, ये इसमें साइन कर चुके हैं, तो ये पहली सिग्नेटरी नहीं है, इसीलिए ये स्टेटमेंट गलत है। थर्ड देखो, the entities who have signed the mandate can never be delisted from the initiative. इसने बोला कि कभी भी जो कंपनीज है वो इससे वो नहीं हो सकती, क्या नहीं हो सकती, डिलिस्ट नहीं हो सकती। देखो जो भी कंपनी अपने टारगेट्स को फेल, मतलब जो भी ओब्लिगेशंस हैं उसको फुलफिल करने में फेल हो जाएगी, अगर फेल हो जाएगी तो वो इस मैंडेट से क्या हो जाएगी, डिलिस्ट हो जाएगी, ठीक है, याद रखना वो इस मैंडेट से डिलिस्ट हो जाएगी, उसको यूएन जो ग्लोबल कॉम्पैक्ट है वो उसको डिलिस्ट कर देंगे। तो ये स्टेटमेंट भी हमारी रॉन्ग हो गई। थर्ड है only lawful established public enterprises can endorse the CEO water mandate. <coughs> देखो ओनली लॉफुल एस्टेब्लिश्ड, लेकिन पब्लिक और साथ में प्राइवेट, प्राइवेट भी इसमें वो कर सकते हैं, इंडोर्स कर सकते हैं। तो ये फोर्थ स्टेटमेंट भी रॉन्ग होगी, ठीक है। तो आपको सारी चीज़ों के बारे में पता चल गया। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज बतानी है जो गुप्तास के डिक्लाइन के बाद वो हुई, ठीक है। ये क्वेश्चंस डायरेक्टली जो 2021 का क्वेश्चन है उससे ही लगभग उठाया हुआ है। तो कौन सी डायनेस्टी है, मैत्रिकाज भी है, पुष्यभूतिज भी और मैत्राकाज भी है, तीनों ही डायनेस्टीज है। तो आंसर क्या आ गया, डी, ठीक है। पुष्यभूतिज मेनली मैंने एक बार पहले भी करवा हुआ है, ये कहाँ की है, थानेसर की है, ठीक है। मैत्राकाज कहाँ पे है, कहाँ की है, ये वल्लभी की है, और ये यही है मेन तो, ठीक है। और ये मऊ खारीज ये कहाँ की है, कन्नौज की है, ठीक है, ये कन्नौज की है। तो यही थी मेनली 2021 के क्वेश्चन पेपर में भी सेम ही क्वेश्चन आया हुआ था। तो ये क्वेश्चन हो जाता है हमारा 96। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 97 पे। Which of the foreign travellers did not visit Vijayanagar empire? अभी बताया था अब्दुल रज्जाक, निकोलो कोंटी, दोनों किसके टाइम पे आए थे, विजयनगर के टाइम पे। फर्नांडो नुनिज भी किसके टाइम पे आया था, विजयनगर के टाइम पे आया था। अभी बताया था मेगस्थनीज, मेगस्थनीज, मेगस्थनीज किसके टाइम पे आया था, चंद्रगुप्त के टाइम पे आया था, ठीक है ना। किसके आके, चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पे आया था, मौर्यन एम्परर के टाइम पे। तो मेगस्थनीज नहीं है, ठीक है, चंद्रगुप्ता मौर्य उनके टाइम पे आया था ये, ठीक है। तो ये मेगस्थनीज इसका आंसर हो गया, आंसर हो गया डी, ये इनके टाइम पे नहीं था, ठीक है। फर्नांडो नुनीज, निकोलो कोंटी, अब्दुल रज्जाक, और कौन कौन आए थे विजयनगर के टाइम पे, और आए थे एक डोमिंगो पेस, डोमिंगो पेस, ठीक है। उसके बाद डुआर्टे बारबोसा, डुआर्टे बारबोसा, ठीक है। और इसके बाद अब्दुल रज्जाक, बस ये थे, यही मेन लगभग जो आए थे वो विजयनगर एम्पायर के टाइम पे आए थे, ठीक है। इन पांचों का नाम याद रखना। और बस आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 98 पे। कृष्णा थर्ड, जिन्होंने नॉर्थ इंडिया को इन्वेड किया 963 एडी में और उन्होंने प्रतिहारा रूलर को हटाया। To which of the following dynasty Krishna three किससे बिलोंग करते थे, किस डायनेस्टी के रूलर्स थे? तो ये किस डायनेस्टी के रूलर आपको मिल सकते हैं जो सबको हरा सकते, तो वो राष्ट्रकूटास के रूलर थे। इन्होंने प्रतिहारा रूलर को हटाया।
ठीक है, प्रतिहारा को हटाया। और जो प्रतिहारा जो थे मेनली, प्रतिहारा कहाँ से, साउथ वेस्ट जो राजस्थान और गुजरात है मेनली वहाँ से ये ओरिजिनेट हुए थे प्रतिहारास, ठीक है, प्रतिहारा डायनेस्टी। और इनके जो रियल फाउंडर थे वो कौन थे, इनके रियल फाउंडर थे भोजा, ठीक है, इनके रियल फाउंडर कौन थे, भोजा थे। और इन्होंने अप, अपने अपने अप, अपने अंपायर को अप्रोक्स 863 एडी के अप्रोक्स इन्होंने बनाया ही था। और 963 में क्या हुआ, कृष्णा थ्री ने इनको इन्वेड कर दिया और इनसे छीन लिया। तो केवल सौ ही साल इन्होंने राज किया है लगभग, ठीक है। और इन्होंने अपनी कैपिटल किसको बनाया था, कन्नौज को, ठीक है, कन्नौज इन्होंने अपनी कैपिटल बनाई थी। तो ये चीज़ें याद रखना प्रतिहारा के बारे में। तो ये राष्ट्रकूटा रूलर था कृष्णा थ्री जिन्होंने इनको इन्वेड किया था। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 99 पे, ऋग वैदिक पॉलिटी के बारे में बताना। जो ऋग वैदिक पॉलिटी थी उसको अर्ली वैदिक एज भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है इनको, अर्ली वैदिक एज भी इनको बोला जाता है। अब है the king post became hereditary and he exercise unlimited power over tribal assembly. देखो जो अर्ली वैदिक एज थी ना, वहां पे जो किंग थे वो हेरिडिटरी तो थे, ठीक है, लेकिन उनके पास अनलिमिटेड पावर नहीं थी, क्योंकि मेन जो थी समिति जो होती थी, जो पीपल का जो ग्रुप होता था, ट्राइबल जो असेंबली होती थी, उनके पास मेन पावर होती थी, ठीक है, समिति के पास मेन पावर होती थी, उनके पास अनलिमिटेड पावर नहीं होती थी। तो फर्स्ट स्टेटमेंट होगी रॉन्ग। सेकंड है women were allowed to attend tribal assemblies of Sabha and Vidhata. जो वुमेन थी वो इस टाइम पे वो कल, वो कर सकती थी। और थर्ड स्टेटमेंट बोल रखी है कि the most important functionary in day to day administration was Purohita who was responsible for collection of taxes. देखो पुरोहिता डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन में इंपॉर्टेंट फंक्शनरी माना जाता है अर्ली वैदिक टाइम पे, लेकिन वो कलेक्शन ऑफ टैक्सेस का कहीं पे मतलब जिक्र नहीं आता है कि वो कलेक्ट टैक्स कलेक्ट करते थे। तो ये थर्ड स्टेटमेंट भी हमारी रॉन्ग हो जाती है। अगर थर्ड भी रॉन्ग है और फर्स्ट भी रॉन्ग है तो आंसर क्या आ गया हमारा बी। इसका मतलब असेंबलीज में वुमेन को भी आना अलाउड होता था ऋग वैदिक पॉलिटी में। लेकिन लेटर वैदिक में क्या हुआ, सब कुछ बदल गया। लेटर वैदिक में बिल्कुल जो आज मतलब जो वुमेन के साथ डिस्क्रिमिनेशन है, जो भी बुरी प्रैक्टिसेस है, रिचुअल्स हैं, वो सारे लेटर वैदिक में शुरू हो गए थे, ठीक है। तो जो हमारा क्वेश्चन नंबर 99 है उसका आंसर बी हो जाता है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 100 पे। 16 महाजनपद के फीचर्स बता रहे हैं। फर्स्ट है each Mahajanapada had a capital city. हर एक महाजनपद की एक कैपिटल सिटी होती थी, बिल्कुल होती होगी, ठीक है। सेकंड है all Mahajanapada were monarch and ruled by king. देखो इसने बोला सब सब मोनार्क थे और सबको किंग्स ही वो करते थे। तो अभी तो देखो सब महाजनपद मोनार्क नहीं थे, कईयों पे जो है एक काउंसिल भी जो थी वो उनको कंट्रोल करती थी उनको, जैसे कि गण संघ, उनको क्या बोला जाता है, गण, संघ या फिर इनको ओलिगार्कीज भी बोला जाता था, कुछ लोग मिलके इन पे राज करते थे, ठीक है। तो सारी ही मोनार्की नहीं थी, तो सेकंड स्टेटमेंट होगी हमारी रॉन्ग और फर्स्ट स्टेटमेंट होगी करेक्ट, तो आंसर क्या आ गया हमारा ए, ठीक है। थर्ड है सम महाजनपद एक्वायर्ड स्टैंडिंग आर्मी, कुछ होने स्टैंडिंग आर्मी को एक्वायर किया एंड मेंटेन रेगुलर ब्यूरोक्रेसी, बिल्कुल रेगुलर ब्यूरोक्रेसी भी उन्होंने मेंटेन की, तो थर्ड स्टेटमेंट भी सही है। तो सिक्सटीन महाजनपद के बारे में ये कुछ मतलब कॉमन चीज़ें थी, तो ये चीज़ होगी हमारी इसके बारे में, ठीक है। तो आज के भी हमारे टोटल हंड्रेड क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो जाते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलना, ठीक है, क्योंकि जो आपका सब्सक्रिप्शन है ना वही हमको मोटिवेट करता है कि आगे हम वीडियो बनाएं, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कम से कम जो भी एक बच्चा है ना, कम से कम अपने एक फ्रेंड को बोलो कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। कम से कम एक मौका तो दो, आप इतने सारे चैनल्स को सब्सक्राइब करके रखते हो तो कम से कम हमें भी एक मौका दे दो, ठीक है। तो चलिए इसी नोट पे मन करे तो अब भी कर देना सब्सक्राइब, नहीं तो we can not do anything. तो चलिए इसी नोट पे आज का लेक्चर ख़त्म करते हैं। Thank you very much, bye bye.